ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA Sankalp Kanstiya, स्वागत है आपका इस सेशन में। एंड यहां पे अपन स्टार्ट कर रहे हैं आज अपना first revision session on financial management. तो क्या आप CA इंटरमीडिएट या सीडब्ल्यू इंटरमीडिएट या कोई भी लेवल के हो, अगर ratio analysis is there for your examinations, then this is the video for you. Approximately one and a half hour लूंगा मैं एंड पूरा आपको चैप्टर बोलते ना बाय हार्ट करवा दूंगा। एक लेवल फर्स्ट क्लास आप लोगों के साथ मैं नोट्स शेयर करना चाहता हूं। मैं विदाउट फेल कमेंट्स में जाके मेरा telegram channel पे चले जाओ। आप इंटरमीडिएट कॉस्टिंग में हो, आपको बहुत फायदा होगा मेरे telegram channel से, क्योंकि वहां पे मैं एमसीक्यूज डालता हूं कॉस्टिंग का, वहां पे ही मैं FM के भी एमसीक्यूज डालता हूं। सो डिस्क्रिप्शन या कमेंट उस पे क्लिक करके you can go. ये मेरे रिवीजन सेशंस में मैं सारे चैप्टर कवर करने वाला हूं, प्रोवाइडेड आपको क्या करना है, बस इस वीडियो को एक लाइक करना है और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। प्रोवाइडेड आपको ये अच्छा लगता है तो डेफिनेटली वॉच कर लो and I am sure you are going to love it. जितने भी फॉर्मूलाज है by the end of the session आपको एक एक फॉर्मूला दिमाग में सेट हो जाएगा इतनी अच्छी तरह से कि आप खुद से लिख पाओगे। मैं आप लोगों के साथ मेरा नंबर पर्सनल शेयर कर रहा हूं। मेरे को चाहिए कि आप अभी का अभी एक बुक, नोटबुक और पेन खोलो, बस और कुछ नहीं, कोई बुक्स नहीं चाहिए, कोई नोट्स नहीं चाहिए, खाली एक बुक और पेन खोलो। जैसे मैं कराते जाऊं साथ साथ में लिखते जाओ, और मुझे चाहिए एंड में आप फोटो खींच के मुझे ये व्हाट्सएप कर दो, और उसी नोट को आप एग्जाम टाइम पे भी रिवाइज करना, इतना मजा आ जाएगा ना, आपको बता रहा हूं मैं आपको। सर हमारे को ये जो आप इतने अच्छे नोट्स दे रहे हो वो चाहिए तो हमको क्या करना पड़ेगा? सो, ये देखो मैं आपको नोट्स दिखा देता हूं। मैंने क्या किया है, आपकी आईसीएआई मॉड्यूल से, अपनी आईसीएआई मॉड्यूल से ये पूरा बनाया है एकदम सिस्टमैटिकली। चार तरह के रेशियोज है as per ICAI, liquidity ratio, उसका फॉर्मूला, उस करंट एसेट में क्या क्या आता है, उस करंट लायबिलिटीज में क्या क्या आता है, एवरीथिंग, उसका आइडियल रेशियो क्या है, समझ रहे हैं आप लोग। क्विक रेशियो, क्विक रेशियो में क्या क्या आता है, cash ratio, basic defence ratio, सब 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 फॉर्मूलाज है यहाँ पे। लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी को आईसीएआई ने दो पार्ट में डिवाइड किया है, capital structure coverage ratio. Capital structure ratios में क्या क्या आते हैं, फिर बाद में कवरेज रेशियो में क्या क्या आता है, कवरेज रेशियो में क्या क्या चीजें इंक्लूडेड है, क्या क्या चीजें एक्सक्लूडेड है, वो सारी चीजें कैसे अपने को वो फॉर्मूला डिराइव करना है, ये सारी चीजें आपको नोट्स में। एंड में जब आप जाओगे, और ये एज पर आईसीएआई बता रहा हूं, एंड में जब आप जाओगे समरी ऑफ रेशियोज, तो एग्जाम में तो आपके पास टाइम कम है, तो आप लोग ये समरी को खाली तीन पेज की समरी को पूरा गो थ्रू करोगे, सारे फॉर्मूलाज आपके आंखों के सामने, and you are ready to score the maximum marks in this subject. और क्या चाहिए सर, कहां से मिलेगा ये? telegram channel पे ये भी आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूं। और मैं आपको बता दूं, आईसीएआई ने जितने भी बीओएस नॉलेज ऐप पे एमसीक्यूज डाले हैं ऑफ Your two subjects costing and FM. पूरा एमसीक्यू का मैंने बुकलेट बना दिया है and it is available for free download on my telegram channel, the link of which is given below in the comments और in the description. जी हाँ, MCQ booklet for costing for FM, for sure आप लोग को ये करके ही जाना है। एफएम में अप्रोक्सीमेटली 400 एमसीक्यूज है, एफ, सॉरी कॉस्टिंग में 400 एमसीक्यूज है, एफएम में 300 एमसीक्यूज है। सारे चैप्टर्स के कॉस्टिंग हो या एफएम में सबके रिवीजन वीडियोस आप लोग के साथ लाने वाला हूं, तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन बजाना मत भूलना। बेल आइकन बजाओगे तो नोटिफिकेशन आएगा आपको that yes कि भाई अब मेरा ये रिवीजन वीडियो आ गया है। टाइम ले लो half and one and half hour का, एटलीस्ट ये रिवीजन वीडियो को 2-3 बार देख लेना, एकदम सिस्टमैटिकली आप लोग को चीजें क्लियर हो जाएगी as far as this any chapter is concerned. आपको नेक्स्ट चैप्टर कौन सा चाहिए आपको कमेंट में बताना है, कैसा लगा ये आपको कमेंट में बताना है, and, and anything else let me know. I am focused to get the maximum marks for you in the subject. आप भी बस अपनी कमर कस लीजिए एंड बेस्ट करने के लिए फोकस और डेडिकेशन के साथ एंटर करने के लिए इस फील्ड में रेडी हो जाइए, राइट? तो चलो without much ado let the game begin. Start करते हैं अपन लोग ये सेशन एंड यस बाकी सब चीजें साइड पे, आप, मैं और रेशियोज स्टार्ट। सो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये एंड मैं आपको बता दूँ इस चैप्टर को आपको कनेक्ट करना है as a doctor of financial statement. जी हाँ, जैसे अपने हेल्थ का एक डॉक्टर होता है वैसे ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, पीएनएल का, बैलेंस शीट का, कैश फ्लो का डॉक्टर कौन होता है? जी हाँ, आप और मैं, द चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो आप जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपका अगर ओवरऑल बॉडी का चेकअप करेगा तो वो क्या देखेगा? वो देखेगा कि भाई ब्रेन, हेड वेड बराबर है कि नहीं, हार्ट बराबर पंप हो रहा है कि नहीं, है कि नहीं, लंग्स बराबर चल रहे हैं, बॉडी पार्ट्स बराबर है कि नहीं, बुखार उखार तो नहीं है, अगर बुखार है तो आपको मेडिसिन दे देगा। In the same way you are the financial doctor of the company. तो वैसे ही आपको इस कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ देखनी है in terms of PNL, balance sheet, cash flow statement. तो वो कैसे देखोगे? चार तरीके से आपको यहाँ पे देखना है कोई भी कंपनी का हेल्थ। अब आपकी जब तबीयत खराब हो जाती है तो डॉक्टर आपको दवाई देता है और फिर वो दवाई आप जब रेगुलरली लेते हो तो आप ठीक हो जाते हो। यहाँ पे भी अपन लोग फाइनेंशियल हेल्थ देखेंगे कंपनी के, अ, सब, अ, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसका। उसके बाद अगर अपने को लगा कि यार ये सही नहीं हो रहा है तो अपन उसको कुछ प्रिस्क्रिप्शन देंगे एंड उसको अगर यूज किया it will become the best, right? So financial ratios is to evaluate the financial health. Accounting ratios is to evaluate the financial, overall financial health of the company, and उसको मैनेज करने के लिए चाहिए एक डॉक्टर, एंड फाइनेंस का डॉक्टर है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक कॉस्ट अकाउंटेंट। मैं यहाँ पे चार पैरामीटर्स को ब्रॉडली क्लासिफाई कर रहा हूँ एज पर योर मॉड्यूल।
उसको मैंने चार तरह से कैसे डिवाइड किया है। सबसे पहला मेरे को दिखेगा शॉर्ट टर्म रेशियोज कि भाई मेरी कंपनी शॉर्ट टर्म में फंक्शन कर पाएगी कि नहीं। मालूम पड़ा शॉर्ट टर्म रेशियोज ही अगर हिले हुए देन इन दैट केस फटाफट कंपनी बैंकरप्ट हो सकती है। बैंकरप्ट समझते हो ना, कंगाल। सेकेंड है लॉन्ग टर्म रेशियोज कि भाई लॉन्ग टर्म में कंपनी का ग्रोथ क्या है, कंपनी का विजन क्या है। थर्ड होते हैं मेरे एक्टिविटी रेशियोज या जिसको अपन बोलते हैं टर्न ओवर रेशियोज, जो बेसिकली मेरे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, बैलेंस शीट का ओवरऑल फंक्शनिंग कैसा है उससे कनेक्टेड है। एंड लास्ट मेरे होते हैं profitability ratios. Boss end of the day her company काम क्यों कर रही है? पैसा कमाने के लिए। तो चार तरह के मेजर आइडेंटिफिकेशन ऑफ रेशियोज क्या हो गए, ठीक है, लंग्स, हार्ट, हेड, नहीं नहीं सर फाइनेंस की बात करो तो short term ratio, long term ratio, activity या परफॉर्मेंस रेशियोज, एंड लास्ट होता है मेरा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। अब मैं जो भी आप लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूं ना उसको मैं साथ साथ में लिखवाते जाऊंगा सो that अपन जब ये सेशन को एंड करें इतनी अच्छी तरह से अपने दिमाग में चीजें बैठ जाए ना कि फिर अपने को इस चैप्टर में फुल 10 आउट ऑफ 10 लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो मैंने रेशियोज को चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है बेटा, आप लोग ने भी कर लिया है। एक बुक पेन लेके बैठे हो ना, प्लीज देखो यहाँ पे शॉर्टकट नहीं, थोड़ा सा लंबा बनाऊंगा मैं ये वीडियो। माना समरी है, माना ये एक आपका रिवीजन वीडियो है, बट रिवीजन भी ऐसा करे ना कि फिर पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, है कि नहीं? सो, मेरा पहला रेशियो यहाँ पे आ जाएगा शॉर्ट टर्म वाला रेशियो। इस शॉर्ट टर्म वाले रेशियो को अपन प्यार से बोलेंगे लिक्विडिटी रेशियो। जैसे ही मैंने शॉर्ट टर्म को देख लिया, फिर बाद में मैं किसके ऊपर जाऊंगा? करेक्ट, मैं जाऊंगा मेरे लॉन्ग टर्म रेशियोज के ऊपर। इसको प्यार से बोलते हैं सॉल्वेंसी रेशियोज। फिर मैं देखूंगा कि कंपनी का ओवरऑल एक्टिविटी और परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है, एंड अगर वो सब सही चल रहा है तो बॉस मैंने ये बिजनेस चालू क्यों किया था? यस, मैंने बिजनेस चालू किया था प्रॉफिट कमाने के लिए। तो मैं नेक्स्ट देखूंगा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। तो ये चार तरह के जो ये मेरे रेशियोज है उसके बेसिस पे डिटरमाइन हो जाएगा बहुत clearly that how my overall financial health of my company is. सबसे पहला वाला रेशियो अपन लोग लेंगे and that basically is my short term ratio, जिसको अपन ने बोला है liquidity ratios. As per ICAI इसको पांच पार्ट में डिवाइड किया है, जैसा मैंने आपको पहले भी बोला कि मॉड्यूल को मैं स्टिक करके चल रहा हूं because end of the day वही अपना गीता बाइबल कुरान है। सो, मेरा सबसे पहले लिक्विडिटी रेशियो आ जाता है करंट रेशियो। ये रेशियो तो इतना कॉमन और इतना सिंपल है कि मतलब एक ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के टेंथ स्टैंडर्ड के बच्चों को पूछोगे छोटी बच्ची हो क्या, वो भी आपको बता देगा। सो करंट रेशियो में आता है current assets upon current liabilities, कि भाई अगर कल उठ के मेरी जो करंट लायबिलिटीज है, जैसे कि क्रेडिटर्स फॉर रॉ मटेरियल, वो अगर अचानक से मेरे पास पैसा मांगने आए तो क्या मेरे पास उतना करंट एसेट्स है क्या, जैसे कि कैश हो गया, स्टॉक हो गया, डेटर्स हो गया, प्रीपेड एक्सपेंसेस हो गया, कि मैं इन करंट लायबिलिटीज को फुलफिल कर पाऊं। तो obviously you will want the current assets to be higher than the current liabilities, तो ही आप का रेशियो अच्छा होगा, right. So recommended ideal ratio है इसका टू इज टू वन, जैसा कि अपन लोग यहाँ पे देख सकते हैं। एंड फॉर्मूला इसका current assets upon current liabilities. Current assets के अंदर जितने भी अपने बैलेंस शीट के एसेट साइड पे फिक्स्ड एसेट के नीचे जो भी आता है, जैसे कि मेरा करंट एसेट में क्या क्या आता है, स्टॉक आएगा, इन्वेंट्रीज जिसको अपन लोग स्टॉक बोलते हैं, फिर डेटर्स आ गया, कैश एंड बैंक बैलेंस ये जो टिपिकल है वो तो आएगा, फिर बिल्स रिसीवेबल है, कोई अक्रूअल पैसा आने वाला है वो, loans and advances, short term loans and advances दिया है, पैसा मिलने वाला है उधर से वो आ गया, इन्वेस्टमेंट है कोई छोटा मोटा, all of this will come here, right. So ये सारे मेरे करंट एसेट में आ जाते हैं। फिक्स्ड एसेट के नीचे जो भी है सब मेरे यहाँ पे मैं इंक्लूड कर लूंगा। एंड उसके बाद में है करंट लायबिलिटी। तो देखो लायबिलिटी साइड पे आ जाओ। लायबिलिटी साइड पे सबसे पहले होता है शेयर होल्डर्स फंड, उसके अंदर equity share capital, reserve surplus, preference share capital हो गया, उसको हटा दो। उसके नीचे होते हैं long term liabilities. Long term liabilities जैसे डिबेंचर्स एंड बैंक लोन्स। अब बैंक लोन, डिबेंचर्स जो लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज है उसको भी हटा दो। उसके नीचे जो आते हैं मेरे लायबिलिटीज में वो सारे के सारे मेरे करंट लायबिलिटीज है, which is creditors for goods, short term loan अगर कोई लिया रहेगा तो बैंक ओडी अगर कोई मेरा चल रहा है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस जैसे वेजेस को पे करना बाकी रह गया, all of this, provision for taxation, propose dividend, unclaimed dividend, ये सारे के सारे मेरे आ जाएंगे यहाँ पे। And that basically will be called as my current ratio. क्या आप लोगों को याद हो गया बेटा? डन। चलते हैं अगले रेशियो के ऊपर, and that is quick ratio. अब सुनो, करंट रेशियो बताता है कि भाई अगर छह महीने या एक साल के अंदर आपको करंट एसेट्स यूज करके करंट लायबिलिटी को पे करना है तो क्या आप में उतनी क्षमता है, क्या आपकी उतनी औकात है फाइनेंशियली, वो अपने को करंट रेशियो से पता चलता है। लिक्विड रेशियो बताता है कि अगर ये करंट लायबिलिटीज को इमीडिएटली पे करना है तो क्या आप पे कर सकते हो क्या, इसके लिए इसको एसिड टेस्ट रेशियो भी बोलते हैं। एसिड क्या करता है पता है क्या, एकदम क्विक लेवल पे कोई भी चीज को इंपैक्ट कर देता है। तो वैसे ही क्या आपके पास इतने क्विक एसेट्स हैं कि आपके करंट लायबिलिटीज को आप पे ऑफ कर दो, तो उसके लिए नाम दिया quick assets upon current liabilities. सारी करंट लायबिलिटीज जो आप लोग ने करंट एसेट्स करंट रेशियो में पड़ी थी वो सारी करंट लायबिलिटीज पे ऑफ करनी है, बट किससे? क्विक एसेट से। तो सर क्विक एसेट में क्या आएगा? क्विक एसेट में वो आएगा जो इमीडिएटली मेरे पास रेडीली अवेलेबल है, तो उसमें आ जाता है कैश एंड बैंक, वो तो एकदम रेडीली अवेलेबल है, अभी लेके दे दो। दूसरा उसमें आता है डेटर्स, तो डेटर्स को इमीडिएटली कॉल करके अपन बोलेंगे भाई चलो हमारा फटाफट से पैसा दे दो। So these are the two main thing which come in my quick assets, but it excludes inventories. भाई इन्वेंट्रीज तो मार्केट में जाके बेचना पड़ेगा, जरूरी नहीं है कस्टमर को वो टाइम पे रिक्वायरमेंट हो, बिके ना बिके कुछ पता नहीं है। तो आप क्विक एसेट में current, uh, inventories you will not count, and the other is prepaid expenses. तो ये दोनों को आप माइनस कर देंगे करंट एसेट से, and what you will be left with majorly is your cash, bank, debtors, bills receivable. ये सारी चीजें यूज करके अगर आप करंट लायबिलिटीज को पे ऑफ कर सकते हैं, then in that case yes your quick ratio is good. और यहाँ पे उन्होंने रेशियो दिया है मेंटेन करने के लिए बोला है वन is to one का, कि भाई उतना एटलीस्ट आपके पास क्विक एसेट्स होना चाहिए जितना करंट लायबिलिटीज है, और उसके ऊपर का जो भी है इन्वेंट्रीज और prepaid expenses that will form part of current assets. तो मेरा सेकंड फॉर्मूला भी हो गया which is quick ratio. Third formula के ऊपर मैं आता हूं, and third formula is called as cash ratio, absolute liquidity ratio. नाम से ही पता चल रहा है कि मेरे पास कितना कैश है करंट लायबिलिटीज को पे ऑफ करने के लिए, कितना कैश एंड बैंक बैलेंस है, साथ में इंक्लूड कर लिया है मार्केटेबल सिक्योरिटीज। मार्केटेबल सिक्योरिटीज यानी ऐसा कोई मेरे पास शेयर्स है जिसको मैं immediately on the spot stock market में बेच दूं और मेरे पास पैसा इमीडिएटली आ जाए with in two to five days. So ऐसा कोई भी सिक्योरिटी हुआ जिसको बेच के दो से पांच दिन में पैसा आ सकता है, प्लस मेरे पास जो कैश एंड बैंक अवेलेबल है वो सारा बन जाएगा मेरा पार्ट ऑफ कैश रेशियो या एब्सोल्यूट लिक्विडिटी रेशियो। फिर बाद में आ जाता है मेरा बेसिक डिफेंस इंटरवल या इंटरवल मेजर। ये जो मेरा बेसिक डिफेंस इंटरवल या इंटरवल मेजर है ना, ये बताता है कि डेली एक्सपेंसेस पे करने के लिए पैसा है क्या आपके पास। कितनी सारी कंपनीज है ना बैंकरप्ट हो जाती है क्योंकि उनके पास डेली एक्सपेंस पे करने का पैसा नहीं होता है। आप लोग ने शार्क टैंक में अगर है ना कितनी बार वो लोग बोलते हैं हमारे पास तो आगे का रनवे ही नहीं है। रनवे नहीं है मतलब उनके पास पैसा ही नहीं है खर्चा करने के लिए, इसके लिए वो लोग फंडिंग के लिए आए हैं। तो अगर ऐसा सिचुएशन है तो it is very bad. So आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। देखो करंट एसेट अच्छा हुआ मतलब ठीक है भाई एक साल तक कंपनी सही चल रही है। अगर आपका क्विक क्विक रेशियो सही हुआ then in that case company immediate basis पे प्रॉब्लम नहीं है। Cash ratio and basic defence interval ratio बताता है कि भाई डे टू डे फंक्शनिंग आपका बराबर चल रहा है कि नहीं। सो, आपका डेली खर्चा कितना हो रहा है वो रिकवर करने के लिए क्या आपके पास क्विक एसेट्स है या नहीं। क्विक एसेट मतलब यही मेरा current asset minus inventories minus prepaid expenses, मतलब उतना मेरे पास कैश बैंक एंड डेटर्स होना चाहिए कि मैं डेली एक्सपेंसेस को मैनेज कर पाऊँ। अब डेली एक्सपेंसेस आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, और वर्ड यूज किया है डेली ऑपरेटिंग एक्सपेंस। ऑपरेटिंग का मतलब होता है day to day business operations के लिए। तो मेरे day to day business operations के लिए जो मेरे खर्चे हैं, क्या उनको मैं मैनेज कर पाऊँगा क्या? डे टू डे खर्चे क्या क्या होते हैं बताओ मेरे को। तो कहना है इससे मेरा सपोज फॉर एग्जांपल ये मेरे पास अगर एक मोबाइल फोन है तो ये मोबाइल फोन बनाने के लिए मेरे को रॉ मटेरियल चाहिए, बैटरी चाहिए, इन शॉर्ट जितने भी रॉ मटेरियल, लेबर और जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, फैक्ट्री ओवरहेड्स है, वो सारा है। That basically is a part of my cost of goods sold. So वो मेरे एक खर्चे में आ गया, plus selling and distribution minus non cash expenditure, जैसे डेप्रीसिएशन हो गया है और कोई नॉन कैश एक्सपेंडिचर है उसको माइनस कर दो, तो जो रियल मेरे खर्चे हैं, admin expenses, selling and distribution expenses, factory overheads के, डायरेक्ट लेबर के, वेजेस के, डायरेक्ट मटेरियल के, ये सारे जो मेरे खर्चे, प्रिंटिंग, स्टेशनरी, ये सारे खर्चे मिला देता हूँ मैं। तो पूरे साल में सपोज मेरा ये खर्चा हो रहा है three lakh sixty thousand divide by number of days in a year three sixty, तो three lakh sixty thousand divide by three sixty मैं करता हूँ तो कितना आ जाएगा, कैन आई से वन थाउजेंड। तो वन थाउजेंड रुपीज मेरा डेली का खर्चा है। वो डेली का खर्चा मैनेज करने के लिए मेरे पास कितना current assets minus prepaid minus inventory, मतलब मेरे पास कितना कैश है, that is how I will know my basic defence interval ratio. तो बेसिक रोज के खर्चे करने का पैसा है क्या, वो अपने को बताता है बेसिक डिफेंस इंटरवल। आपको कहीं पे दिखेगा नहीं कोई सम में, बट मैंने मेरी तरफ से सारे करवा दिए हैं जो आपके आईसीएआई के मॉड्यूल में है। एंड यहाँ पे आ जाता है लास्ट में नेट वर्किंग कैपिटल, इससे तो पूरा रिलेटेड एक चैप्टर ही है, current asset minus current liabilities but excluding short term bank borrowing. कुछ कुछ जगहों पे ये लोग लेते हैं, कुछ कुछ जगहों पे नहीं लेते हैं। कभी भी इस चैप्टर में कुछ फॉर्मूलाज है, मैं बोलूँगा फाइव टू सेवन फॉर्मूलाज है जहाँ पे कंट्रोवर्सी इंस्टीट्यूट ने खुद ने क्रिएट किया है। कुछ मॉड्यूल में अलग है, उनके आंसर्स में अलग है। In order to avoid that I will always suggest write a note and come. भले इंक्लूड कर रहे हो, एक्सक्लूड कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, एक नोट लिखकर आ जाने का कि भाई वी हैव इंक्लूडेड it और we have specifically excluded it, तो अपने को टेंशन नहीं। एनीवेज, कहने का मतलब यह है कि मेरा फर्स्ट जो यहाँ पे गेम था which was liquidity ratios, short term ratios, वो सारे के सारे हो गए। I hope आपको एकदम दिमाग में एक एक फॉर्मूला सेट हो गया होगा। स्टार्ट किया अपन लोग ने करंट रेशियो से, current asset upon current liabilities, फिर अपन लोग गए क्विक रेशियो पे which is quick assets upon current liabilities. Quick asset का मतलब होता है current asset minus inventory minus prepaid expenses. फिर आगे कैश रेशियो पे cash and bank balance plus marketable securities upon current liabilities. फिर आगे अपन लोग बेसिक डिफेंस पे, वो होता है मेरा uh, quick assets, which is current asset minus stock inventory minus, uh, prepaid expenses upon daily operating expenses. Daily operating expenses का मतलब होता है COGS पूरे साल का प्लस सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन पूरे साल का minus non cash depreciation upon, uh, 365 days या 360 डेज। तो उसे मुझे मिल जाता है डेली एक्सपेंस को कवर करने के लिए मेरे पास कितना क्विक एसेट्स है। That is called as basic defence interval ratio. And last है net working capital, which is current assets minus current liabilities. Current liabilities में जो short term working cap, uh, short term bank borrowing है उसको एक्सक्लूड कर देंगे। And that is how my first ratios are done and dusted. अब अपन लोग चलेंगे अपने सेकंड के ऊपर जिसका नाम है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज। अच्छा, आपको एज स्टूडेंट्स एक, अ, बोलते हैं ना पॉजिटिविटी रहे भाई, एक रहे कि हाँ सर आपने मॉड्यूल कवर किया है ना, तो ये देखो मैं आपको बता दूं मॉड्यूल के ही हिसाब से मैं आपको एक एक चीजें यहाँ पे बता रहा हूं and you can see here. तो आपको मेरे ये नोट्स करने के बाद trust me guys module वॉड्यूल कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये देखो सारी चीजें हैं, तो मतलब एग्जाम के टाइम पे आपको ये देखो यहाँ पे वन इज टू वन है, अपन ने भी लिखा है वन इज टू वन। आपको खाली मेरे ये नोट्स और मेरे ये रिवीजन Lectures को रिवाइज करना है and you know how useful it is going to be. आपके सामने ये सारी चीजें हैं। Got it guys, done. So ICAI का जो आपका वर्डिंग्स चाहिए वो भी यहाँ पे मैंने सारी चीजें इंक्लूड करके ही ये नोट्स बनाए हैं। Short sweet to the point, right. चलो चलते हैं आगे। अब ये जो लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज है ना, ये कनेक्टेड है उन चीजों से जो लॉन्ग टर्म होती है, जैसे कि आपका इक्विटी शेयर कैपिटल, आपका रिजर्व्स एंड सरप्लस, आपके डिबेंचर्स, समझ रहे हो? तो बस यहाँ पे आपको वो कनेक्ट दिख जाएगा। देखो कैपिटल स्ट्रक्चर रेशियोज, तो यहाँ पे जो लॉन्ग टर्म रेशियोज है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक है कैपिटल स्ट्रक्चर और दूसरा है कवरेज रेशियोज। अभी फिलहाल फोकस करेंगे अपन लोग, अ, कैपिटल स्ट्रक्चर रेशियोज के ऊपर। कैपिटल स्ट्रक्चर में दो मेन चीजें, तीन मेन चीजें कौन सी होती है? Can I से equity share capital, reserves and surplus and debentures. बस एग्जैक्टली वही आपके यहाँ पे फॉर्मूलाज बनते हैं। ये देखो, पहला इक्विटी रेशियो, दूसरा डेट रेशियो, तीसरा डेट इक्विटी रेशियो, इन सबको मिला के चौथा debt to total asset ratio. लो चार रेशियोज तो ऐसे ही आपको साथ डिस्कस करते करते हो गए, राइट। सो चलो स्टार्ट करते हैं इसमें से सबसे पहले के साथ। Again I am telling you, वापस से देखो लॉन्ग टर्म रेशियोज मतलब वो रेशियोज जिसमें लॉन्ग टर्म कनेक्ट है, यानी equity share capital, reserve surplus, debentures, ये सारे जो लॉन्ग टर्म के लिए अपन लोग, अ, लेते हैं, ठीक है ना। इक्विटी शेयर कैपिटल अगर अपन लोग ने बिल्ड किया है तो ये तो जिंदगी भर तक चलेगा। डिबेंचर्स भी लेते हैं अपन पांच साल, सात साल, दस साल के लिए, तो ये सब आपके लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज है। एंड इनको मैनेज कैसे करना है यहाँ पे अब अपने को वो पता चलेगा। तो सबसे पहला है मेरा इक्विटी रेशियो। इक्विटी रेशियो में आता है share holders equity upon net assets. इसका मतलब क्या होता है दैट कितना मेरा इक्विटी है और उस इक्विटी से मेरा कितना टोटल एसेट्स मैंने फाइनेंस किया है, कितना टोटल एसेट्स मैंने फाइनेंस किया। अब देखो शेयर होल्डर्स इक्विटी में क्या क्या आएगा, तो यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो इसके लिए मैं आप लोग के साथ कुछ नोट्स बना रहा हूं सो that ये स्पेसिफिक नोट्स आपको ध्यान में रहेगा। ये मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगा, you don't have to worry. Share holders equity में आता है इक्विटी शेयर कैपिटल एंड अपना रिजर्व्स एंड सरप्लस। तो मेरा जो इक्विटी शेयर कैपिटल है, मेरा जो रिजर्व्स एंड सरप्लस है, वो मैं बिजनेस में लेकर आया। अब वो मैं बिजनेस में क्यों ला रहा हूं? ताकि मैं उसको यूज कर सकूं। कहां पे यूज करने वाला हूं? In my net assets. Net asset में क्या क्या आता है? मेरा नेट फिक्स्ड एसेट है, नेट करंट एसेट। सुनो, नेट करंट एसेट में current asset minus current liability. International formulas अगर आप देखोगे तो वो बोलते हैं कि करंट एसेट्स, यहाँ पे नेट करंट एसेट में खाली करंट एसेट आना चाहिए, बट आईसीएआई का मॉड्यूल बोलता है current asset minus current liability, तो we have to follow that. तो मेरे पास जो इक्विटी शेयर कैपिटल आया, सुनो, मेरे पास जो रिजर्व्स एंड सरप्लस आया, उसको मैंने यूज करके कितना नेट एसेट में डाला। नेट एसेट मतलब मेरा net fixed asset, net fixed asset यानी फिक्स्ड एसेट माइनस डेप्रिसिएशन, जो ग्रॉस फिक्स्ड एसेट है उसमें से डेप्रिसिएशन निकाल देंगे, net fixed asset, net fixed asset आ जाएगा, प्लस नेट करंट एसेट जिस which is current asset minus current liabilities. तो जो मेरा यूज हो रहा है equity share capital reserve surplus, वो मेरे नेट एसेट्स में यूज हो रहा है। क्यों मैंने इसको अलग से लिख दिया है पता है क्या? Because ये नेट एसेट अभी वापस से आगे यूज होने वाला है in my formula of total debt upon net assets. कितना मेरा टोटल डेट के सामने मेरा नेट एसेट्स है, राइट। सो यहाँ पे जो टोटल डेट है वो भी मैंने यहाँ पे अलग से उसको क्लासिफाई करके लिखवा दिया है बॉस, टेंशन नहीं चाहिए अपने को। सो, इसमें आ जाती है मेरी आउटसाइड लायबिलिटीज जैसे debentures, bank loans, borrowing, plus उन्होंने बोला है कि शॉर्ट टर्म लोन भी आपका टोटल डेट में आ जाएगा। एंड then finally इन सबको मिला के बनता है debt equity ratio, which is the most important ratio. तो अगर मैं किसी कंपनी को खरीदने जा रहा हूं तो मैं देखूंगा कि उसका डेट इक्विटी रेशियो क्या है, मतलब कि कितना आउटसाइडर्स का फंड्स है। डेट मतलब कहना इसे आउटसाइडर्स का फंड्स है, और कितना मेरा खुद का फंड्स है, कहना इसे शेयर होल्डर्स इक्विटी मेरा खुद का फंड है। तो वो रेशियो देखना जरूरी है, because अगर बहुत ज्यादा आउटसाइडर्स का फंड हुआ और कभी कंपनी में कोई फाइनेंशियल इशू आया, then in that case वो जो मेरा आउटसाइडर्स लायबिलिटी है वो तो मेरे सर पे आ जाएगा। सो इसके लिए it becomes very important to keep a check कि मेरा आउटसाइड लायबिलिटीज बहुत ज्यादा ना बढ़ जाए। सो तीन रेशियो यहाँ पे मेरे हो गए। पहला रेशियो आ गया मेरा इक्विटी रेशियो, जो मुझे बताता है कि मेरा जो शेयर होल्डर्स इक्विटी है उससे मैंने कितना नेट एसेट्स खरीदा है। दूसरा मेरा जो फॉर्मूला है वो मेरे को बताता है कि मेरा कितना टोटल डेट है और उससे मैंने कितना नेट एसेट खरीदा है। एंड थर्ड मेरा है debt equity ratio. So I hope ये तीनों जो मेन रेशियोज है लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी के, ये आपको समझ में आ गए होंगे। अब नेक्स्ट है मेरा debt to total assets ratio. So debt again जो आउटसाइड लायबिलिटीज है आप लोगों के साथ मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिख लिया है कि भाई डेट में क्या क्या आता है। लास्ट है ये जो टोटल एसेट्स है, इसमें आते हैं फिक्स्ड एसेट, जो मेरा बैलेंस शीट के एसेट साइड पे दिखता है ना, तो ये मेरा फिक्स्ड एसेट है, ये मेरा करंट एसेट है, इसमें अपन माइनस कर देंगे मिसलेनियस एक्सपेंडिचर को, तो मुझे मिल जाएगा टोटल एसेट्स, राइट। सो ये मेरा थर्ड फॉर्मूला यहाँ पे हो जाता है, and that is debt to total assets ratio. Got it? अब फिफ्थ और सिक्स्थ वाले जो है वो भी मैं आपको बता देता हूं, इंपॉर्टेंट है। एक है capital gearing ratio. Capital gearing ratio का मतलब होता है कि company fixed outflow of income जो जा रहा है और उसके सामने non fixed outflow of income, इन दोनों का कंपैरिजन। मतलब सर फिक्स्ड आउटफ्लो तो इनकम में बोलेंगे, एक्सपेंस बोलेंगे, तो यहाँ पे फिक्स्ड आउटफ्लो किस कौन से एसेट्स में फिक्स्ड आउटफ्लो होता है? Preference shares, debentures, bank loans. उसके सामने नॉन फिक्स्ड कौन से है? Equity share capital, reserve, surplus. So ये कैपिटल गियरिंग रेशियो बताता है कि मेरे पास कितने ऐसे एसेट्स है जहाँ पे मेरा फिक्स्ड आउटफ्लो जा ही रहा है, preference share, debentures, other borrowed fund जैसे बैंक लोन, और सामने नॉन फिक्स्ड इनकम वाले कौन से हैं? इक्विटी शेयर कैपिटल को एवरी ईयर डिविडेंड देना कोई जरूरी नहीं है। समझ में आ गया? एंड लास्ट है मेरा प्रोप्राइटरी रेशियो। प्रोप्राइटरी में आते हैं तीन लोग, प्रोप्राइटरी में आते हैं तीन लोग, कौन कौन? Equity share capital, reserve surplus and preference share capital. Upon total assets, total assets क्या है वो मैं आप लोग को यहाँ पे लिखवा ही चुका हूं, खाली एक और फिफ्थ पॉइंट लिखवा देता हूं, वो है प्रोप्राइटर्स फंड्स। तो ये मेरे प्रोप्राइटर्स फंड्स में बेटा कौन कौन आ जाएँगे? Correct, it will be equity share capital, preference, uh, reserves and surplus plus preference share capital. ये आ जाते हैं मेरे प्रोप्राइटरी फंड में। तो मेरे प्रोप्राइटरी फंड से मैंने कितने टोटल एसेट्स खरीदे हैं उससे मुझे प्रोप्राइटरी रेशियो पता चलता है। गॉट इट गाइस? सो ये मेरे छह रेशियो हो गए। वापस से मैं आप लोगों को लॉजिकली कनेक्ट करवा देता हूं। सबसे पहले लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज है। लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज में दो पार्ट है, एक कैपिटल स्ट्रक्चर से रिलेटेड और एक, अ, कवरेज से रिलेटेड। कैपिटल स्ट्रक्चर वाले में छह है। कैपिटल स्ट्रक्चर वाले में सबसे पहला कौन सा आएगा? कैपिटल स्ट्रक्चर रेशियोज होते क्या है? वो रेशियो जो लॉन्ग टर्म के लिए, वो एसेट्स या लायबिलिटी जो लॉन्ग टर्म के लिए मैं यूज कर रहा हूं। तो लॉन्ग टर्म के लिए क्या यूज कर रहा हूं? Equity share capital, reserve surplus, debt, total assets. बस इसी को ज्वाइन करके मेरा ये सारे रेशियोज बनने वाले हैं। तो पहला मेरा क्या है उसमें equity ratio. Boss equity ratio में क्या आता है? सबसे पहला इक्विटी रेशियो में आ जाएगा कि मेरे टोटल इक्विटी से कितना मैंने टोटल एसेट, नेट एसेट खरीदा है। इक्विटी में क्या क्या आएगा? Correct, reserves and surplus and equity share capital upon net assets. फिर बाद में आता है डेट रेशियो। डेट रेशियो मतलब क्या कि मेरे कितने डेट से मैंने नेट एसेट खरीदा है। तो डेट में क्या क्या आएगा? Outside liabilities plus short term liabilities, and इन दोनों को कंबाइन करके बनता है डेट टू इक्विटी रेशियो कि मेरे पास कितना इक्विटी और कितना इनसाइड ओन फंड है और कितना मेरे पास आउटसाइडर्स फंड है। सो आउटसाइडर्स फंड में आ गया मेरा डिबेंचर्स एंड मेरा outside liabilities bank borrowings, and insider fund में आ गए मेरे share holders equity which is reserves and surplus and equity share capital. फिर इन्हीं इसी का extended version debt to total asset कि भाई मेरे पास जो मेरा डेट है उससे मैंने कितना टोटल एसेट्स खरीदा, सिंपल है। फिर आता है कैपिटल गियरिंग, कितना मेरा confirm fixed outflow of income, fixed outflow of expenditure वाला मेरा कौन सा है? Preference share capital, debentures and other borrowed funds upon equity share capital plus reserves and surplus. तो ये इधर इसको, इसको बोलते हैं, हाँ इसको बोलते हैं, ये जो preference share capital, debenture and other funds है ना, इसको बोलते हैं fixed outflow of income, fixed interest bearing funds, fixed इसको बोलते हैं फिक्स्ड इंटरेस्ट बेयरिंग फंड्स, और इसको बोलते हैं non fixed interest bearing funds. And last है प्रोप्राइटरी रेशियो, प्रोप्राइटर्स फंड से कितना एसेट खरीदा। प्रोप्राइटर फंड मतलब equity share capital, reserve surplus and, uh, preference share capital upon total assets. Total asset वही fixed asset, uh, current asset minus fictitious assets less हो जाएगा। सो आई होप ये छह के छह अपने को क्लियर हो गए होंगे। अब अपन लोग चलेंगे नेक्स्ट के ऊपर which is called as the coverage ratios. और एंड में आप लोग एक एक फॉर्मूला एकदम टिप ऑफ द टंग पे मैं पूरा सब लिखवा दूंगा, सो that revision एकदम अपना बोलते हैं ना मजबूत हो जाए। और ये जब भी आप देखो हर एक फॉर्मूला आप लोग को रिकलेक्ट होने में अच्छा हेल्प हो जाए। चलो सो आ जाते हैं अपन लोग नेक्स्ट के ऊपर, and that is called as coverage ratios. Coverage ratio का लॉजिकल इंटरप्रिटेशन समझो। इसका मतलब है कि आपने जो लोन लिया है वो लोन का प्रिंसिपल प्लस उसका जो इंटरेस्ट रीपे करने की आपकी कितनी औकात है। तो क्या आपके पास इतना प्रॉफिट है कि आप वो लोन का प्रिंसिपल प्लस उसके इंटरेस्ट को रीपे कर पाओगे? Then You are on the right track. So इसके लिए मेरा सबसे पहला फॉर्मूला है debt service coverage ratio, earning available for debt services upon interest plus investment. इसके लिए मैं तुम लोग का नजर एक जगह पे लेकर आऊंगा which is very important concept. देखो अपन सबको पता है कि सेल्स होता है माइनस वेरिएबल कॉस्ट, जिससे अपने को मिलता है कंट्रीब्यूशन, लेस अपन फिक्स्ड कॉस्ट करते हैं। अब ये आ जाता है अपना earning before interest and tax. अब ध्यान से समझना, मैं एक कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। इसमें अपन करते हैं लेस इंटरेस्ट, अपने को मिल जाता है ईबीटी। इसमें करते हैं अपन लोग लेस टैक्स, अपने को मिल जाता है पैट। इसमें अपन करते हैं लेस प्रेफरेंस डिविडेंड, अपने को मिल जाता है पाइश। पाइश मतलब profit available for equity share holders, profit available for equity share holders. अब सुनो, इंटरेस्ट देने के पहले तक का amount, this belongs to the debenture holders. एक बार डिबेंचर होल्डर को इंटरेस्ट दे दिया, फिर अपन लोग बोलेंगे चल भाई तू निकल, अब तेरा पैसा हम लोग ने दे दिया है, तू बाहर। उसके बाद यहां पे ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का जो पैसा है, this belongs till the preference share holder. ये पैसा किसका है? प्रेफरेंस शेयर होल्डर का है। एंड लास्ट में जो पाइश है ये फाइनली किसका है? करेक्ट, इक्विटी शेयर होल्डर का है। तो अब अगर मैंने लोन लिया है, डिबेंचर और बैंक बोरोइंग वही एक ही थाली के चट्टे बट्टे, कहना ही सही है, बैंक लोन वाले डिबेंचर वाले एक ही लोग हैं। तो मैंने जो लोन लिया है उसको रीपे करना है। उसका दो तरह का एक वो होता है, एक प्रिंसिपल रीपेमेंट होता है, एक इंटरेस्ट का रीपेमेंट होता है। इन दोनों चीजों को रीपे करने के लिए मुझे कितना पैसा चाहिए? Earning before interest and tax जितना बनता है मेरा पहला formula, and that is earnings available for debt services which is earning before interest and tax. ये पैसे से मैं क्या पे करने वाला हूं? इंटरेस्ट प्लस इंस्टॉलमेंट पे करने वाला हूं। इंटरेस्ट प्लस इंस्टॉलमेंट पे करने वाला हूं। समझ में आया? सो प्राइमरीली तो ये ईबीआईटी किसको बिलोंग करता है? डिबेंचर होल्डर को। उससे क्या मैं इंटरेस्ट प्लस इंस्टॉलमेंट पे कर सकता हूं क्या? उससे पता चलता है मेरा DSCR, debt service coverage ratio. मैं आपको एक बात बताऊं, कभी भी बैंक लोन देता है ना किसी को, तो सबसे पहले बोलता है आपका डीएससीआर बताओ, क्या आपकी औकात है क्या पे ऑफ करने की हमारे इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट को। So that is why DSCR is such an important practically used ratio as well. अब ईबीआईटी जो मैं सिंपल वे में कैलकुलेट करते हैं ना, वो ऐसे ही होता है जैसा मैंने आपको बताया, बट कभी-कभी क्या होगा, वो आपको दे देगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। वो मतलब जी हाँ, आपका और मेरा इंस्टीट्यूट, तो वो अपने को दे देगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अब प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में ऊपर जाते जाएंगे अपन, तो ऑब्वियसली सीधी सी बात है कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में अपन इंटरेस्ट ऐड कर देंगे।
समझ रहे हो? अब आपको रिवर्स जाना है, तो जो वो चीज माइनस की वो प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे अपन बोल देंगे बस interest also belongs to the debenture holders, तो आपने इंटरेस्ट ऐड कर दिया, प्लस जो non cash income and expense है ना उसको भी, सो नॉन कैश एक्सपेंस जैसे कि डेप्रीसिएशन है उसको भी आप यहाँ पे ऐड कर दोगे। So non cash expenses like depreciation, sorry, non cash expenses like depreciation add कर देंगे, या फिर कोई नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस हुआ है जैसे कि loss on fix sale of fixed asset, उसको भी ऐड कर देंगे, वो हार्डली आता है। So that will be called as cash from operations before interest and taxes. तो चुपके प्यार से अगर ईबीआईटी लिखा तो भी चलेगा। इस ईबीआईटी से आप कितना इंटरेस्ट और इंस्टॉलमेंट पे कर सकते हो is called as DSCR. Continue करता हूं मैं, फिर आता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। इसी earning before interest and tax से आप इंटरेस्ट कितना पे कर के पे कर पाओगे क्या, तो ये आपका आ जाता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। तो sir preference dividend coverage ratio भी आना चाहिए, एग्जैक्टली। तो प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशियो में जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बिलोंग करता है which is profit after tax. तो sir equity share holder coverage ratio भी आना चाहिए, पाएश डिवाइड बाय जो भी अपना, अ, इक्विटी का डिविडेंड है वो मेरा आ जाएगा यहाँ पे। ये देखो समझ में आ गया। So DSCR instalment plus interest pay करने का औकात है क्या ईबीआईटी का, पहला। इंटरेस्ट पे करने का औकात है क्या ईबीआईटी का, दूसरा, बराबर है। प्रेफरेंस डिविडेंड पे करने का औकात है क्या, अर्निंग्स आफ्टर टैक्स या पैट का। इक्विटी डिविडेंड पे करने का औकात है क्या, पाएश का। अभी अंडरस्टैंडिंग। एंड लास्ट में फिक्स चार्जेस कवरेज रेशियो। सो यहाँ पे मेरे फिक्स चार्जेस क्या है, वही सिमिलर इंटरेस्ट प्लस जो रीपेमेंट ऑफ लोन के वो है, वो पे करने के लिए मेरे पास ईबीआईटी प्लस जो नॉन कैश एक्सपेंडिचर है, तो ये नहीं भी किया। मेन आपके क्या है, डीएससीआर, वो अपने को आ गया, इंटरेस्ट कवरेज आ गया, प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज आ गया, इक्विटी डिविडेंड कवरेज आ गया। विद this मेरे long term solvency ratios complete, छह वो और चार ये, टोटल दस फॉर्मूलाज इसके भी पूरी तरह से कंप्लीट हो गए। I hope आपको समझ में आ गया होगा। जैसा मैंने बोला लास्ट में वापस से पूरा एक रिकैप करवाऊंगा, बट कितना अच्छा लग रहा है ये देख के कि बॉस मेरा, मेरा यहाँ पे yes you are right, liquidity ratios done, leverage ratios done, capital structure and coverage ratios भी इसमें सब डन हो गए। I hope आप लोग भी बुक पेन लेके बैठे हो, साथ साथ में लिखते जा रहे हो, दिमाग में सेट होते जा रहा है। दो तीन बार सुनना है इस वीडियो को, और क्या चाहिए, राइट। चलो इसी के बाद अब अपन लोग कहानी को आगे बढ़ाएंगे। And now we will go on to our activity और what we call as the performance ratios. And again आपको आपका मॉड्यूल खोल के देखना है, बिंदास खोल के देखो। अभी तक के ये जितने भी capital structure and coverage ratios थे आपको दिखेंगे पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं।
अब जो रेशियोज है इन सब का थीम है टर्नओवर, और टर्नओवर का मतलब होता है सेल्स। जी हाँ, सो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो that activity ratio बोलो नाम, परफॉर्मेंस रेशियो बोलो, एफिशिएंसी रेशियो बोलो, बट बाबूजी मेन क्या है, मेन इसमें they are all turnover ratios. तो आपको इसको इंटरप्रेट कैसे करना है मैं बताता हूँ। टोटल एसेट्स टर्नओवर रेशियो, ठीक है। अब ऑब्वियसली टर्नओवर रेशियो है तो बोलबाला किसका होगा, ऑब्वियसली टर्नओवर का होगा, तो न्यूमरेटर में by default it will always be the sales. Why? Correct, because it is the turnover ratio. So main is the turnover. So मेरा यहाँ पे कितना एसेट मैंने इन्वेस्ट किया है जिससे मेरा सेल्स कितना हुआ है। सो, मैंने एसेट्स खरीदा होगा, यहाँ पे देखो फिक्स्ड एसेट्स, मेरे कितने फिक्स्ड एसेट्स से सेल्स हुआ है, मेरे कितने टोटल एसेट्स से यहाँ पे सेल्स हुआ है, कितने कैपिटल से सेल्स हुआ है, कितने करंट एसेट्स से सेल्स हुआ है। आगे आप लोगों को समझ में, बट तीन मेन है यहाँ पे जो आप लोग को एग्जाम में आने वाले हैं, that is going to be these game changers: inventory stock turnover ratio, receivables turnover ratio and payables turnover ratio. And वो अब मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो मैं वो जो मेन रेशियोज है उसके ऊपर जाऊं उसके पहले वापस एक एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पे। तो से यहाँ पे मेरा टोटल एसेट्स है, अ, रुपीज फाइव एंड मेरा टोटल सेल्स आया है यहाँ पे रुपीज फिफ्टीन। इसका मतलब क्या है, मैं मेरे एसेट्स को यूज कैसे कर रहा हूं, इतनी अच्छी तरह से कर रहा हूं कि it is resulting into three times sales. क्या होता है पता है क्या, जब दो कंपनीज को कंपेयर करना हो, जब सिमिलर लग रही हो पर उनको कंपेयर करना हो, तो I can use the asset turnover ratio. तो से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे को और एक कंपनी है, उसका भी सेल्स है फिफ्टीन, तो मैं कैसे कंपेयर करूं उसका, और उसका मैं देखता हूं कि यार टोटल एसेट्स जो है वो भी फिफ्टीन है, तो यहाँ पे मैं बोलूंगा कि यार ये सपोज कंपनी ए है, ये कंपनी बी है, तो कंपनी बी तो फिफ्टीन का एसेट यूज करके फिफ्टीन का टर्नओवर कर रही है, उससे तो अच्छा ए है, पांच के एसेट से पंद्रह का टर्नओवर कर दिया। एग्जैक्टली बस यही लॉजिक चलते जाएगा। अभी फिक्स्ड एसेट्स टर्नओवर रेशियो, कितने फिक्स्ड एसेट से मैं टर्नओवर सेल्स कर पाया। फिर बाद में आ जाता है कैपिटल या नेट एसेट टर्नओवर रेशियो। तो मेरे पास जो नेट एसेट है, नेट एसेट में क्या आता है मेरा current asset minus current liabilities plus net fixed asset, gross fixed asset minus depreciation. तो मेरे नेट एसेट से मैं कितना सेल्स कर पाया, करंट एसेट से मैं कितना सेल्स कर पाया, तो वो अभी सेम चीज चलती रहेगी। वर्किंग कैपिटल से मैं कितना सेल्स कर पाया। और अब आ जाते हैं अपने मोस्ट क्रूशियल रेशियो के ऊपर, एंड that is inventory, या जिसको बोलते हैं stock turnover ratio. Mark it as important for the examination. मैं आपको लॉजिकली बता रहा हूं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली समझ जाएगा।
मेरे पास कितना स्टॉक पड़ा है और वो स्टॉक को मैं कितनी बार सेल्स में कन्वर्ट कर पाता हूं is called as stock turnover ratio. Example, मेरे पास स्टॉक पड़ा है अप्रोक्सीमेटली, अभी opening stock, closing stock, average सब हटा दो, ऐसे ही सोचो कि भाई मेरे पास स्टॉक पड़ा है रुपीज टेन थाउजेंड का, तो ऑन एन एवरेज मेरे पास दस हजार रुपए का स्टॉक, दस हजार रुपए का माल मेरे पास पड़ा रहता है। एंड मैंने देखा कि यार मेरा जो टोटल सेल्स है that is rupees fifty thousand, तो कहना है इसे ये जो मेरे पास स्टॉक पड़ा है उसको मैं पांच बार यूज करता हूं और पचास हजार का मेरा टोटल सेल्स में कन्वर्जन करता हूं। बट जब भी आप स्टॉक टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करो ना, इट इज ऑलवेज प्रेफरेबल कि आप यहां पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड लो, ठीक है। आईसीएआई बोलता है sales cost of goods sold कुछ भी चलेगा, but logically it should be cost of goods sold कि भाई आपके पास जो स्टॉक पड़ा है, कहना है इसे वो तो आप कॉस्ट पे वैल्यू करते हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू अपने को बताता है। तो अगर आप स्टॉक को कॉस्ट पे वैल्यू कर रहे हो तो वो स्टॉक जो आप बेचने वाले हो, ठीक है, उसका भी जो बेचने वाले हो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बोल रहा हूं, तो जो बेचने वाले हो ना गुड्स, उसका कॉस्ट कितना है वो देख लो। क्योंकि देखो आपने अगर कोई स्टॉक परचेज किया हुआ है और वो स्टॉक में पड़ा है तो वो कॉस्ट पे है, राइट। अब इससे आप कितना आगे गुड्स बेच पाए बट एट कॉस्ट उसका कितना है वो आपको पता होना चाहिए। सो, यहां पे आपको मिल जाएगा कि भाई देख मेरे पास है ना दस हजार रुपए का स्टॉक पड़ा रहता है हमेशा, मेरे पास टोटल सेल्स होता है मेरा fifty thousand, cost of goods sold है मेरा फिफ्टी थाउजेंड का, तो कहना है इसे फाइव टाइम्स ये स्टॉक को मैं यूज करता हूं और कन्वर्ट कर देता हूं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में, राइट। तो मेरे पास दस हजार पड़ा है, एक बार मैंने इसको पूरा का पूरा सेल्स करके मार्केट में बेच दिया, फिर मैं और स्टॉक लूंगा, ऐसे मैंने टोटल पांच बार किया एंड जितना ये हो रहा है उतना स्टॉक मेरा टर्न होते जा रहा है, उतना मेरा जो स्टॉक है जो मेरे पास इन्वेंट्री पड़ा है उतना सेल्स में कन्वर्ट होते जा रहा है। तो ऑब्वियसली हायर द बेटर, भाई सीधी सी बात है, हायर द बेटर। अभी क्लियर अपने को सब ये वाला पूरा का फॉर्मूला एकदम दिमाग में आ गया। अब सर एवरेज स्टॉक क्यों लेते हैं, तो देखो कोई भी आप, अ, पीएनएल अकाउंट ओपन कर लो तो पीएनएल में आपका ओपनिंग स्टॉक भी होता है, आपका क्लोजिंग स्टॉक भी होता है। तो आप कौन सा स्टॉक लोगे, ओपनिंग लोगे कि क्लोजिंग लोगे? करेक्ट, एवरेज ले लो, so that will give you a perfect picture. So इसके लिए एवरेज इन्वेंट्री जो मेरे पास पड़ा है उससे मैं कितना सेल्स में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में कन्वर्ट कर पा रहा हूं। अब अगर मेरे को कोई बोले कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे कैलकुलेट करना है, तो आई थिंक वो तो आप लोग ने कॉस्ट शीट में कॉस्टिंग में पढ़ा ही होगा, नहीं पढ़ा है तो मेरा उसका रिवीजन लेक्चर देख लो यार, कॉस्ट शीट का पता चल जाएगा सीओजीएस कैसे कैलकुलेट करते हैं। बट एक सिंपल लैंग्वेज में opening stock plus purchases plus direct wages plus other expenses less closing stock. भाई क्लोजिंग स्टॉक तो माइनस हो जाएगा क्योंकि मेरे को फाइंड करना है कि जो गुड्स मैंने बेच दिया है उसका कॉस्ट कितना है।
Alright guys, so I hope ये एग्जांपल से आपको क्लियर हो गया होगा। और अब अगर आपको कोई बोले कि भाई चलो स्टॉक टर्नओवर रेशियो कैलकुलेट करके बताओ, या जिसको अपन बोलते हैं इन्वेंटरी टर्नओवर रेशियो, तो सबसे पहले तो मैंने देखा कि वर्ड टर्नओवर है। टर्नओवर देखते ही मेरे दिमाग में आ गया कि सेल्स न्यूमरेटर में रहेगा, सेल्स का बोलबाला रहेगा। किसके साथ? यहाँ पे अपन लोग को फाइंड आउट करना है बेस्ड ऑन स्टॉक। बट अब मैं थोड़ा लॉजिक को और ड्रिल डाउन करता हूं, तो मैं बोलता हूं कि यार मेरे पास कितना एवरेज स्टॉक है और उससे मैंने कितना गुड्स बेचा है उसका कॉस्ट। क्यों? क्योंकि मैं एवरेज स्टॉक को कॉस्ट पे वैल्यू करता हूं कभी भी, एंड देयरफॉर यहां पे भी कंपेरेबल करने के लिए ये मेरा जो गुड्स सोल्ड है उसको भी मैं कॉस्ट पे लूंगा, giving me the formula C O G S upon average stock. इससे मुझे फॉर्मूला मिल गया स्टॉक टर्नओवर रेशियो का। समझ में आ गया? क्या आप कभी भूलेंगे? कभी नहीं। अब ये जो मेरा ऊपर का स्टॉक था वो था मेरा फिनिश गुड्स। सेम वे अगर मेरे को रॉ मटेरियल का फाइंड करना है तो same way cost of goods sold के जगह पे raw material consume upon average raw material stock करके आ जाएगा। फिर बाद में आ जाते हैं मेरे नेक्स्ट फॉर्मूला के ऊपर, विच इज डेटर्स और रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहां पे मेरा फॉर्मूला है रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। तो टर्नओवर वर्ड देखते ही मुझे पता चल गया बॉस किसका स्ट्रॉन्ग होल्ड है, सेल्स का स्ट्रॉन्ग होल्ड है। तो मैं इधर लिख देता हूं सेल्स। बट यहां पे देखो वर्ड क्या है, रिसीवेबल्स। तो भाई देखो सेल्स है ना मेरे दो तरह के होते हैं, एक होता है कैश सेल्स, एक होता है क्रेडिट सेल्स। कैश सेल्स वाला ने तो पैसा मुझे इमीडिएटली दे दिया है, बचा किसका पैसा आना है, क्रेडिट सेल्स वाले का। तो यहाँ पे रिसीवेबल्स टर्नओवर में कैश तो साइड पे हट जाएगा, बचेगा क्रेडिट सेल्स। इस क्रेडिट सेल्स में भी ध्यान में रखना, अगर कोई रिटर्न्स है, सेल्स रिटर्न्स होते हैं ना अपन लोग करते हैं ना अ, अ, अकाउंट्स में, तो वो जो सेल्स रिटर्न है ना वो सब चीज माइनस हो जाएगा। जो मेरे पास नेट सेल्स बचा है ना वो डिवाइड बाय नेट सेल्स जो मेरे पास बचा है डिवाइड बाय कितना मेरा रिसीवेबल्स था, उसके बेसिस पे मेरे को मिल जाएगा मेरा डेटर्स या रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। अब देखो मैं आपको है ना एक छोटा सा यहां पे भी एग्जांपल देता हूं जिससे आपको ये हमेशा याद रहेगा। सी देखो आइडियली जो भी मेरा क्रेडिट सेल्स है यार, नेट क्रेडिट सेल्स लिख दो, समझो वो है मेरा रुपीज फाइव थाउजेंड, ठीक है। एंड मेरा यहाँ पे accounts receivable, sir accounts receivables क्यों लिखते हैं, तो डेटर्स टर्नओवर रेशियो तो डेटर लिखना चाहिए ना, ये एक्चुअली रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो है। अकाउंट्स रिसीवेबल लिखने का एक ही कारण है क्योंकि इसमें मेरे दोनों डेटर्स एंड बिल्स रिसीवेबल दोनों आ जाते हैं। एक बात ध्यान में रखना, जो मेरे डेटर्स है ना और मेरे जो बिल्स रिसीवेबल है वो ही मिला के मेरे क्रेडिट सेल्स बनते हैं। कई बार क्या होता है, मैं किसी को गुड्स क्रेडिट पे सेल कर देता हूं, वो बोलता है कि मैं तीन महीने बाद ऑटोमेटिकली बैंक तेरे को पेमेंट कर देगा, तू मेरे नाम का बिल्स रिसीवेबल बना दे। तो वो है तो डेटर ही, बिल्स रिसीवेबल के फॉर्म में मेरा दिख रहा है और कुछ मेरे प्रॉपर डेटर के फॉर्म में दिखते हैं। भाई इन शॉर्ट दोनों मिला के जो मेरा बनता है वो होता है मेरा अकाउंट्स रिसीवेबल। ठीक है, तो यहां पे मैं अकाउंट्स रिसीवेबल की बात कर रहा हूं। अब लॉजिकली सोचो, जितने का क्रेडिट सेल्स हुआ है उतना ही मेरा अकाउंट्स रिसीवेबल्स भी होगा, क्योंकि अपन लोग तो एंट्री वही पास करते हैं ना, debtors account debit to sales, तो डेटर्स गया पांच हजार, इधर मेरा आ गया sales five thousand, right. But अब अगर मेरे बैलेंस शीट में ये अकाउंट्स रिसीवेबल्स खाली वन थाउजेंड रुपीज का दिख रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? कहना इससे मेरा डेटर से पैसा मेरे को फटाफट मिलते जा रहा है और अब मेरा खाली वन थाउजेंड बचा है, तो कितना जल्दी मेरे को ये पैसा मिल गया is what my debtors turnover ratio reflects. अब मैं आपको और एक सामने काउंटर देता हूं कि समझो मेरा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का अकाउंट्स रिसीवेबल है एक बैलेंस शीट में और एक बैलेंस शीट में मेरा अकाउंट्स रिसीवेबल दिख रहा है वन थाउजेंड का, तो कौन बेटर परफॉर्म कर रहा है? कहना इसे ये वन थाउजेंड वाला, क्योंकि इसने ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स मेरा जो रिसीवेबल्स है उसको फाइव टाइम्स कन्वर्ट कर दिया इनटू सेल्स, जबकि ये खाली दो बार कन्वर्ट कर पाया मेरे जो अकाउंट्स रिसीवेबल है, खाली दो बार क-, मैं उसको रिकवर कर पाया। सो यहां पे मेरा जो फर्स्ट केस है उसमें मेरा रिकवरी फास्ट हुआ है five times faster as compare to my second case जहां पे खाली टू टाइम्स हुआ है। सो जितना बेटर मेरा, अ, अकाउंट्स रिसीवेबल्स रेशियो है उतना मेरे लिए बेटर हो जाएगा यहां पे। सो फॉर्मूला क्या बन गया मेरा यहाँ पे अगेन लॉजिकली कि मैंने कितना टोटल सेल्स किया है, क्रेडिट सेल्स, मैं तो बोलता हूं इधर लिखेंगे अपन नेट क्रेडिट सेल्स मेरा कितना है upon average account receivable. Same logic जो स्टॉक का था, मेरे पास यहाँ पे भी ओपनिंग डेटर होता है, क्लोजिंग डेटर होता है, तो किसको लूं? तो एवरेज जो मेरा डेटर है प्लस बिल्स रिसीवेबल, तो एवरेज जो मेरा रिसीवेबल्स है वो कितना जल्दी मेरा सेल्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो फाइव टाइम्स अपने फर्स्ट एग्जांपल में हुआ था, that is better. So high turnover ratio shows that collections are made rapidly. समझे? अब आ जाओ उसके एवरेज कलेक्शन पीरियड के ऊपर जो उसी से कनेक्टेड रेशियो है। अब सुनो, फर्स्ट एग्जांपल में क्या था, पांच हजार का सेल्स, वन थाउजेंड का रिसीवेबल। सो पांच बार मेरा ये रिसीवेबल्स सेल्स में कन्वर्ट हो गया, उतना पैसा मेरे को रिसीवेबल से आ गया भाई, टेंशन की बात नहीं है। अब सुनो यहां पे कि कितना टाइम लगा इनको पैसा देने को। तो फर्स्ट केस में कहना इससे भाई टोटल उसको पे करना था फाइव थाउजेंड रुपीज, बट वो उसमें अभी फिलहाल खाली मेरा वन थाउजेंड रुपीज ही बचा है, तो फाइव टाइम्स का मेरा टर्नओवर रेशियो आ गया। तो यहाँ पे मैंने इधर लिख दिया फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स। अब मेरे को इसको कन्वर्ट करना है कि भाई कितने टाइम में मेरे को ये पैसा मिलते जा रहा है। तो मैं इसका इंटरप्रिटेशन कैसे करूँगा पता है? मैं बोलूँगा कि बॉस 360 डेज में पाँच बार, फाइव टाइम्स मेरे को डेटर्स ने पैसा दे दिया, तो इसका मतलब एक टाइम उसको पैसा देने को कितना टाइम लगता है। सो यहाँ पे मैं करूँगा 360 into one divide by five and this is 72 days. तो हर 72 डेज में डेटर आता है, हजार रुपया देता है, जाता है। हर 72 डेज में डेटर आता है, हजार रुपया देता है, जाता है। यही अगर मेरा दूसरा वाला एग्जांपल देखो तो, तो उसमें 360 डेज था बट टू टाइम्स ही था, तो कहना इसे एक टाइम मतलब कहना इसे यहाँ पे 180 डेज, तो ये देखो डेटर कितने टाइम बाद आता है। तो इसके लिए कौन सा बेटर है? फर्स्ट टाइम, मतलब हायर डेटर्स टर्नओवर रेशियो। अब इसको कन्वर्ट कर दो फॉर्मूला में, तो इसको फॉर्मूला में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो? You will say 360 days upon जो आपका डेटर्स टर्नओवर या एवरेज रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो है, इससे आपको पता चलता है वेलोसिटी ऑफ डेटर। वेलोसिटी का मतलब कितने टाइम में पैसा दे रहा है, कितने टाइम में पैसा दे रहा है। ये डेज का किया, अब अगर आपको चाहिए तो आप मंथ्स का कर सकते हो। मंथ्स का करोगे तो 12 मंथ्स 5 टाइम्स, तो एक बार कितना, सो 12 डिवाइड बाय 5 करोगे तो 2.4 मंथ्स आएगा। 2.4 मंथ्स इंटू 30 डेज करोगे तो वही 72 डेज आने वाला है, one and the same thing, and that's what your velocity ratio is. तो अब मैंने क्या सीख लिया, मैंने सीखा डेटर्स टर्नओवर रेशियो। जैसे टर्नओवर देखा, ए सर डेटर्स नहीं सर रिसीवेबल लिखो ना, ओके, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। जैसे ही मैंने टर्नओवर देखा मैं बोला कि ये तो मेरा सेल्स है, बट यहाँ पे because receivables वाला है तो क्रेडिट सेल्स, तो नेट मैंने ले लिया क्रेडिट सेल्स। अच्छा सामने क्या है, ये मेरा रिसीवेबल्स है सर, तो मैं ले लूँगा रिसीवेबल्स, बट रिसीवेबल्स ना की जगह मैं लिख दूँगा एवरेज रिसीवेबल्स, राइट। ये एवरेज रिसीवेबल्स आ गया। इसी से कनेक्टेड अगर मेरे को डेटर्स का वेलोसिटी फाइंड करना है तो वेलोसिटी मतलब कितने टाइम में डेटर्स आके पैसा देके जाता है भाई, तो डेटर्स वेलोसिटी फाइंड करना है तो 12 मंथ्स या 360 डेज या 52 वीक्स अपॉन डेटर्स या रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो। और ये फॉर्मूला ना याद रहे तो इसको जो मैंने सिंप्लीफाई करके बताया है आप वैसे भी कर सकते हो, आपको मिल जाएगा दोनों रेशियो टर्नओवर मेरा रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो एंड मेरा डेटर्स वेलोसिटी पीरियड या uh, या average collection period. So average collection को कितना टाइम लगता है बॉस? सर 72 डेज लगता है एवरेज कलेक्शन को टाइम, सर 180 डेज लगता है एवरेज कलेक्शन को टाइम। बट यहाँ पे रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो से अपने को रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो और डेटर्स वेलोसिटी दोनों भी एकदम क्लियर हो गया। डेटर्स वेलोसिटी को प्यार से अपन क्या बोल सकते हैं, लॉजिकली समझ रहे हैं, average collection period, average collection period. Hey समझी गुरु एवरीबॉडी, एग्जैक्टली वैसे ही पेबल टर्नओवर रेशियो में आ जाएगा। तो पेबल टर्नओवर रेशियो में अपन लोग क्या करेंगे, वहाँ से यहाँ से पैसा लेना था, यहाँ पे पैसा देना है, तो क्रेडिट सेल्स नहीं आएगा, क्रेडिट परचेजेस आएगा, right. So net credit purchases upon average accounts payable, same to same logic. And फिर इसका भी velocity and payment period will be 12 months, 52 weeks और 360 days upon payable turnover ratio. Hey, समझी गुड एवरीबॉडी। तो इसी के साथ मेरे एक्टिविटी, परफॉर्मेंस, एफिशिएंसी या जिसको अपन बोलते हैं टर्नओवर रेशियोज हो गए। सबसे पहला कौन सा था? टर्नओवर है, तो अपने को ध्यान में रखने का बॉस टर्नओवर, सेल्स के ऊपर फोकस। सबसे पहला कौन सा था मेरा? एसेट्स। एसेट्स कितना है और वो कितना मैं एसेट्स को यूज करके सेल्स में कन्वर्ट करता हूं, sales upon total assets, sales upon fixed assets, फिर बाद में sales upon current assets, sales upon working capital, फिर आ गया मेरा main inventory stock turnover ratio. So है टर्नओवर, तो टर्नओवर के लिए मुझे पता है नेट सेल्स आएगा, बट because इन्वेंट्री है, inventory is valued at cost, तो मैं क्या ले लूँगा सीओजीएस अपॉन एवरेज स्टॉक। क्यों एवरेज स्टॉक? क्योंकि ओपनिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक दोनों होता है, तो मैं किसको लूँ, तो डिवाइड बाय 2 करके दोनों को ले लिया। सो, उससे मुझे मिल जाता है सीओजीएस अपॉन एवरेज इन्वेंट्री से मुझे मिल जाता है stock turnover ratio. Average inventory opening stock plus closing stock upon 2 अपने को अच्छी तरह से पता ही है। फिर आ गया रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो, कितना जल्दी मेरे को मेरा रिसीवेबल्स दे रहा है, 5 times in our first example. तो receive average receivables, I mean receivables turnover ratio, तो टर्नओवर है तो सेल्स तो आएगा ही, बट because रिसीवेबल्स है तो कैश सेल्स तो रिसीवेबल नहीं होता है, क्रेडिट सेल्स ही होता है। नेट क्रेडिट सेल्स मुझे कितने टाइम में आ जाता है एवरेज रिसीवेबल से, तो 5 times is the turnover level. तो 5 टाइम्स मेरे को मेरा डेटर पैसा देके जाता है। जितना ज्यादा जितना जल्दी वो मेरे को देके जाएगा उतना अच्छा। वो मुझे पता चलता है मेरे एवरेज कलेक्शन पीरियड से, विच इज 12 मंथ्स और 360 days divide by debtors turnover ratio. And exactly यही सेम चीज यूज करेंगे अपन लोग पेबल टर्नओवर रेशियो में, खाली क्रेडिट सेल्स की जगह क्रेडिट परचेस, एवरेज डेटर्स की जगह average creditors. Are we clear everybody? बस सर तो ये और एक कुछ फॉर्मूला यहाँ पे दिख रहा है सर, इसके बारे में भी बता ही दो। कुछ नहीं, ये, ये लोग क्या कर रहे हैं पता है क्या, खाली फॉर्मूलाज को इधर उधर टर्न अराउंड कर रहे हैं। अब 12 मंथ्स 52 वीक्स या 360 डेज है अपॉन रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो। ये रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो क्या होता है sir? Credit sales upon average receivables. ये एवरेज रिसीवेबल्स देखो ऊपर गया, इधर ये क्रेडिट सेल्स आ गया, मल्टीप्लाई बाय कोई 12 मंथ्स 52 वीक्स 360 डेज। तो बस ये फॉर्मूला को ही ऊपर नीचे करके ये बनाया, उससे अच्छा अपने पास simple ready logical formula available है, ये वाला और ये वाला बिंदास यूज करने का। अगर ये फॉर्मूला चाहिए तो रिसीवेबल्स टर्नओवर रेशियो जो है ना, उसके जगह पे ये फॉर्मूला यहाँ पे डाल दो, तुम लोगों को मिल जाएगा सेम चीज। डन, are we clear? सो इसी के साथ होते हैं मेरे टर्नओवर रेशियोज भी कंप्लीट। आप लोग भी लिखते जा रहे हो ना, कमेंट्स में लिखते जाने का फटाफट कि आप लोग का भी ऐसा समझ में आ गया sir debtors turnover ratio done अगर समझ में आ गया हो तो, या उसके पहले आप लोगों को कोई सॉल्वेंसी रेशियो डीएससीआर या सर इंटरेस्ट कवरेज रेशियो मस्त में समझ में आ गया तो यार कमेंट करो तो समझेगा हमको भी कि यार यस सही जा रहे हैं अपन एवरीबॉडी। यस सर, अब आ रहे हैं अपन लोग लास्ट कैटेगरी ऑफ रेशियोज के ऊपर जिसका नाम है प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। तो यहाँ पे ये मेरा एक्टिविटी परफॉर्मेंस टर्नओवर रेशियोज भी हो गया, mainly, uh, related to sales. And अब आने वाले अपने प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज के ऊपर, फिर कुछ रिकनेक्ट करेंगे और कुछ रेशियोज के साथ, वो भी बताऊंगा। So let's now start with the profitability ratios. And मेरे जो ये प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज है ना, इसको चार पार्ट में डिवाइड किया है। देखो सबसे पहला तो कोई भी बिजनेस जब अपना मार्केट में गुड्स सेल करता है तो क्या एक्सपेक्ट करता है? प्रॉफिट। तो profitability ratio based on sales, very good. दूसरा, आपने इतना बड़ा बिजनेस सेटअप किया है तो जो इन्वेस्टमेंट है, जो आपके एसेट्स है, उसके ऊपर आपको कितना प्रॉफिट मिल रहा है, रिटर्न मिल रहा है, तो वो हो गया दूसरा प्रॉफिटेबिलिटी बेस्ड ऑन एसेट्स और इन्वेस्टमेंट्स। सो ये हो गया दूसरा। तीसरा, जो मेन इक्विटी शेयर होल्डर है वो अपना रिस्क लेके बिजनेस चालू कर रहा है, तो ओनर को कितना पैसा मिल रहा है, तो profitability related from the owners point of view. And last है मार्केट में क्या माहौल है, मार्केट अपने को देख के क्या बोल रहा है कि हाँ यार इसका वैल्यूएशन कितना अच्छा है, ओवरऑल मार्केट सिनेरियो कैसा है। So profitability based on market valuation और इन्वेस्टर्स, राइट। सो चार तरह के प्रॉफिटेबिलिटी होते हैं, एक बेस्ड ऑन सेल्स, दूसरा बेस्ड ऑन एसेट और इन्वेस्टमेंट, तीसरा मेरे लिए ओनर्स, चौथा मार्केट में क्या सिनेरियो है, मार्केट वैल्यू या वैल्यूएशन के बेसिस पे। पहला लेते हैं अपन लोग सेल्स के ऊपर चलते हैं। अब देखो जो सेल्स का जो प्रॉफिटेबिलिटी है, देखो सेल्स से रिलेटेड है ना दो रेशियो है, एक तो टर्नओवर वाला। टर्नओवर के रेशियोज में मैंने सेल्स को एकदम फोरफ्रंट पे रखा था, बराबर है। एसेट टर्नओवर रेशियो, तो टर्नओवर वर्ड यूज किया है, सेल्स का focus, sales upon total assets, sales upon fixed assets, sales upon working capital, inventory turnover ratio, sales के जगह पे सीओजीएस ले लिया अपॉन एवरेज इन्वेंट्री, है कि नहीं। रिसीवेबल्स टर्नओवर, सो यहाँ पे net credit sales upon average receivables, सब जगह अपन लोग ने सेल्स को टर्नओवर रेशियो में टॉप पे रखा है। जब profitability ratio based on sales होता है, it is the other way round. मुझे देखना है, अब देखो टर्नओवर रेशियो में क्या था, मैं जो एसेट्स लेकर आ रहा हूं उससे मैं कितना सेल्स कर पा रहा हूं, मैं जो फिक्स्ड एसेट ला रहा हूं उससे मैं कितना सेल्स कर पा रहा हूं, जो टोटल एसेट्स ला रहा हूं उससे कितना सेल्स कर पा रहा हूं। अब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सेल्स का है कि सेल्स कितना ग्रॉस प्रॉफिट लाके दे रहा है, सेल्स कितना नेट प्रॉफिट लाके दे रहा है। तो profitability ratio based on sales में सेल्स नीचे आ जाएगा और सेल्स के बेसिस पे मैं डिसाइड करूंगा कि बॉस मेरे को कितना परसेंटेज प्रॉफिट हुआ है, कितना परसेंटेज नेट प्रॉफिट हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है। And that is where my first ratios related to profitability related to sales वाले आते हैं। पहला है मेरा जीपी मार्जिन या GP ratio. So what is GP ratio? Gross profit upon sales. उसके बाद में देखो क्या आ जाता है, नेट प्रॉफिट अपॉन सेल्स। तो ये समझ में आया, अभी मैंने जो आप लोगों को लास्ट दो मिनट में लॉजिक समझाया, बस। अब यहाँ पे ये जो नेट प्रॉफिट है, we have to take earnings after tax, profit after tax वाला प्रॉफिट लेना है अपने को यहाँ पे। ऑलराइट, फिर आता है मेरा operating profit ratio. So operating profit is nothing but earning before interest and tax. Earning before interest and tax को क्या बोलते हैं? ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बोलते हैं। So I think GP ratio, GP gross profit upon sales. What is GP? Sales minus cost of goods sold, बराबर है, वो जीपी है तो वो अपने को कैलकुलेट करना आता है। नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया होगा, ये आफ्टर टैक्स वाला नेट प्रॉफिट की बात चल रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट एबिट वाले प्रॉफिट की बात कर, कर रहा है, एबिट अपॉन सेल्स। यही देखो ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या होता है, देखो सेल्स में से सीओजीएस माइनस किया तो जीपी आया, उसमें से ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस माइनस किया तो बेटा ऑपरेटिंग प्रॉफिट आया। As simple and easy as this. फिर बाद में आ जाते हैं मेरे कुछ एक्सपेंसेस रेशियो। तो जब भी सेल्स से कनेक्टेड ये रेशियोज होंगे तो सेल्स पे कितना मेरा सीओजीएस जा रहा है, सेल्स पे मेरा कितना फाइनेंशियल एक्सपेंसेस जा रहा है, वो इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस रेशियो पे। तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में admin and selling and distribution आता है, तो सेल्स के सामने कितना admin and selling and distribution है। सबसे बड़ा कंफ्यूजर है ये ऑपरेटिंग रेशियो।
कई बार क्या होगा पता है, वो आपको ऑपरेटिंग रेशियो कैलकुलेट करने को बोलेगा। एज अ स्टूडेंट आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो कैलकुलेट करके आओगे, क्योंकि सुनने में सेम लगता है, बट याद रखना operating ratio is not operating profit. Operating profit अपने को समझ गया, sales minus COGS minus operating expenses, but मेरा ऑपरेटिंग रेशियो क्या होता है बेटा, it is based on expense, कि मेरा टोटल एक्सपेंस कितना हुआ है, कौन सा वाला एक्सपेंस, वही जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लिए जो एक्सपेंस माइनस करते हैं ना, सीओजीएस वाला, एडमिन वाला, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस वाला, वो यहाँ पे ऐड करना है। जी हाँ, so operating ratio is COGS plus operating expenses मेरा कितना हुआ है अपॉन सेल्स इनटू हंड्रेड। बाकी देखो ऑपरेटिंग एक्सपेंस रेशियो, तो जो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है admin and selling and distribution upon sales, COGS ratio, COGS upon sales, financial expenses, financial expenses upon sales. Financial expenses में क्या क्या आता है, करेक्ट, मेरा interest on debentures, interest on bank loans, ये सब मेरे फाइनेंशियल एक्सपेंसेस है। अभी क्लियर एवरीबॉडी? ऑपरेटिंग रेशियो समझ में आ गया, COGS plus operating expenses upon sales, mark this as important because इसका कंफ्यूजन कई बार ऑपरेटिंग प्रॉफिट के साथ हो जाता है and we have to take care of that. So can I say मेरा प्रॉफिटेबिलिटी रिलेटेड टू सेल्स पूरी तरह से अपने को समझ में आ गया, खुद से अभी अपन लोग डिराइव भी कर पाएंगे। चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर, and that is profitability is related to assets और इन्वेस्टमेंट्स। अब इसमें ना एक जनरली एक्सेप्टेड कन्वेंशन है, वो तुम्हारे को मैं बता रहा हूं, फिर बाद में इंस्टीट्यूट ने थोड़ा-थोड़ा अपना बीच में घुसाया है, वो भी तुम लोगों को बताऊंगा, डोंट वरी। सबसे पहला जनरली एक्सेप्टेड कन्वेंशन है कि क्या, देखो अब अगर मैं तुम्हारे साथ एक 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 इनकम स्टेटमेंट बनाऊं तो can I say sales minus variable cost minus contribution minus fixed cost सारे आ गए, तो ये आ जाता है मेरा ईबीआईटी, बराबर है। This EBIT belongs to whom? To debenture holders, preference shareholders and equity shareholders, बराबर। यहां पे बनता है मेरा पहला formula and that is ROCE, return on capital employed. जी हाँ, तो मैंने जो कैपिटल एम्प्लॉय किया है उस पे मुझे कितना रिटर्न आ रहा है। फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, एबिट अपॉन कैपिटल एम्प्लॉयड। इस कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या क्या आता है? Debentures, preference share holder, equity share holder. फिर बाद में और अपन लोग नीचे जाएंगे, लेट्स गो डाउन। सो अपन लोग करते हैं लेस इंटरेस्ट तो मिल जाता है ईबीटी, लेस अपन करते हैं टैक्स तो अपने को मिल जाता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। आप मुझे बताओ ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स किसको बिलोंग करता है? अरे जरा बोलो बोलो, चल चल। Correct, this profit after tax belongs to the preference share holders and the equity share holders. तो हम यहां पे लिखेंगे boss, this belongs to preference share holders and equity share holders. And guys इसको दिया हुआ है फॉर्मूला रिटर्न ऑन प्रोपराइटर्स फंड्स। तो रिटर्न ऑन प्रोपराइटर्स फंड्स क्या हो जाएगा पता है आपको? पैट अपॉन प्रोपराइटर्स फंड्स। और ये प्रोपराइटर्स फंड्स क्या है? करेक्ट, जो आप लोग को नीचे दिख रहा है वो, which is equity share capital and preference share capital. और फिर बाद में लास्ट में आता है, लेस करते हैं अपन लोग प्रेफरेंस डिविडेंड को बेटा, ये माइनस करने के बाद जो बचता है उसको बोलते हैं पाइश। पाइश मतलब profit available for equity share holders. ये जो मेरा पाइश है, सुनो, ये जो मेरा पाइश है ये किसको बिलोंग करता है? Correct, this belongs to the equity share holders. बेटा इसको नाम दिया है return on equity, return on equity. तो ये मोटा मोटा मेजरली जो इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड मेरे रेशियोज है ना, वो एक्सेप्टेड रेशियोज यही है। और लॉजिकली इनको देखो, मैंने आप लोगों को, अगर आप लोग ने नोट किया हो तो याद भी करवा दिया है लॉजिकली, राइट। तो रिटर्न ऑन इक्विटी क्या होगा? पाएश अपॉन इक्विटी शेयर होल्डर्स। हो गया तीन जो मेजर फॉर्मूलाज है। आरओसी ही समझ में आ गया। आरओसी, सी में क्या क्या आता है? Debenture holders, preference share holders and equity share holders, वो लोग का प्रॉफिट क्या है? एबिट। फिर बाद में कौन है? पैट। पैट किसका शेयर, किस किस का प्रॉफिट है? इक्विटी शेयर होल्डर और प्रेफरेंस शेयर होल्डर का, रिटर्न ऑन प्रोपराइटर्स फंड्स। फिर पाएश, पाएश किसका है? रिटर्न ऑन इक्विटी किसका है? वो इक्विटी शेयर होल्डर का। That's how the system works. अब इसको इन टर्म्स ऑफ अपने मॉड्यूल में क्या दिया हुआ है, चलो आओ उस हिसाब से भी समझ लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहला है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। नाम पे जाओ, नाम क्या है? रिटर्न। रिटर्न का मतलब क्या? प्रॉफिट। तो कितना प्रॉफिट कमाया, किसके ऊपर? इन्वेस्टमेंट के ऊपर। तो मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया, हेलो, मैंने जो इन्वेस्टमेंट किया उस पे कितना प्रॉफिट कमाया is return on investment. So यहां पे देखो प्रॉफिट, भाई इंस्टीट्यूट है, रिटर्न, प्रॉफिट, अर्निंग सब लिख दिया, बट अपने को तो एक लेवल पे लाना पड़ेगा ना उसको। सो प्रॉफिट अपॉन इन्वेस्टमेंट। तो सर यहाँ पे प्रॉफिट मतलब कौन सा वाला? तो यहाँ पे प्रॉफिट आपका होता है यूजुअली पाइश, ठीक है, पाइश। इन्वेस्टमेंट सर कौन सा वाला? सो अब कंफ्यूजन, सर इन्वेस्टमेंट कौन सा वाला, कैपिटल एम्प्लॉयड वाला, प्रोपराइटर्स फंड्स वाला या फिर, अ, इक्विटी वाला? सो उसके लिए डिवीजन किया, ROA, return on asset, return on capital employed and return on equity. इसमें से रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूं। यहाँ पे कैपिटल एम्प्लॉयड में कौन कौन आता है? Debenture share holder, equity share holder, preference share holder, उसका रिटर्न है एबिट, तो ये मैं समझा चुका हूं। फिर रिटर्न ऑन इक्विटी समझा चुका हूं, पाएश upon equity share holder, boss tension ही नहीं है अपने को, बराबर के नया पब्लिक, यस डन। अब आ जाता है मेरा रिटर्न ऑन एसेट और उसमें है दो और बाइफर्केशन, रोता और रोना। रिटर्न ऑन एसेट मतलब जो मैंने एसेट्स लाए उसके ऊपर मेरे को कितना रिटर्न मिल रहा है, which is net profit after taxes. और देखना कोई भी चीज जो एसेट की हो ना, आई मीन जो बैलेंस शीट की हो, उसमें है ना दो आपको फिगर्स दिए होंगे ना, ओपनिंग और क्लोजिंग, दोनों डिवाइड बाय टू कर लेने का, एवरेज टोटल एसेट्स। सिंपल है यार, कोई इसमें लोड लेने की जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा है आप लोग को एवरीबॉडी? हम्म। तो रिटर्न ऑन एसेट्स क्या हुआ? Net profit after tax upon average total assets. इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, रोना और रोवा, है ना, रोता और रोना। सो रोता क्या है, रोना क्या है, सेम। यहाँ पे मेरा जो रिटर्न ऑन टोटल एसेट्स है और रिटर्न ऑन नेट एसेट्स है, इसका बाइफर्केशन वही है। तो रिटर्न ऑन जो टोटल एसेट होता है that will be, see ideally अभी अगर मैं इसको डिवाइड कर रहा हूं ना, यहाँ पे मैं अगर बोल रहा हूं कि ये मेरा रोता है, तो रोता क्या है देखो जरा, सॉरी एरो है, पहले मेरा रिटर्न ऑन एसेट है। रिटर्न ऑन एसेट को मैंने बहुत क्लियरली बोल दिया है, profit after tax upon average total assets, बराबर है। ये हो गया मेरा रोआ। तो अब आपका ये एक क्वेश्चन भी आ सकता है, सर ये रोआ, रोता और रोना में जो टोटल एसेट नेट एसेट है उसमें क्या फर्क है? आओ आओ मैं बता रहा हूं। सो ये देखो रोआ हो गया मेरा ये। अब इसको अपन लोग ने दो पार्ट में डिवाइड किया बेटा, रोता और रोना। Okay, what is my रोता टोटल एसेट, बट ध्यान रखना इसमें इन्होंने कहा है it is EBIT one minus T upon total assets, या एवरेज टोटल एसेट्स ले लो तो भी चलेगा अगर दो साल का फिगर्स दिया है तो। उनका मानना है कि यार जो टोटल एसेट्स है वो डिबेंचर होल्डर्स भी तो फंड कर रहे हैं, डिबेंचर होल्डर से जो पैसा मिल रहा है उससे भी तो अपन टोटल एसेट्स खरीद रहे हैं, तो वो भी आना चाहिए। सो एबिट वन माइनस टी किया है, ठीक है। सो एबिट किसको बिलोंग करता है? डिबेंचर होल्डर को भी बिलोंग करता है, preference share holder, equity share holder को, उसमें से टैक्स का अमाउंट माइनस कर दिया है so that we get a realistic figure. तो सर रोना क्या होता है अगर ये रोता है तो? So I tell you, RONA is also EBIT, hello, EBIT one minus tax upon average net asset. तो सर ये नेट एसेट में क्या आएगा? It will be, it will be fixed asset plus net working capital. It will be fixed asset plus net working capital. यहां पे fixed asset plus current asset वो सब था, उसमें नेट वर्किंग कैपिटल आ गया, मतलब current asset minus current liabilities करके एवरेज नेट एसेट आ जाता है आपका। समझू एवरीबॉडी?
सो, अपन लोग ने किया रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। बेटा अभी आप इधर आ जाओ, देखो आपको सब एकदम क्लियर हो जाएगा। अपन लोग ने किया return on investment, generic formula समझ गया, आरओए समझ गया, profit after tax upon average total assets, रोता EBIT one minus T upon average total assets, रोना EBIT one minus T upon average net assets. फिर बाद में आता है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये मैं आप लोग को स्टार्टिंग में ही करवा चुका हूं बेटा। Return on capital employed, return on proprietors funds, return on equity. हाँ डोंट वरी, ये नोट सब शेयर करूंगा आपके साथ। telegram channel पे जाना है आपको, कमेंट बॉक्स पे दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है लिंक, क्लिक करो, जाओ मजे करो। हाँ भाई, तो आरओए आ गया, रोता आ गया, रोना आ गया, और फिर return on, return on capital employed, pre tax post tax है, कुछ नहीं, इसको वन माइनस टी कर दोगे तो ये आ जाएगा। अभी कैपिटल एम्प्लॉयड में ध्यान रखना, debenture holders, preference share capital, equity share holder, जहां भी इक्विटी शेयर होल्डर है बाय डिफॉल्ट वही रिजर्व सरप्लस सब आ गया अपना उधर। तो that's how the system works. I hope clear है। रिटर्न ऑन इक्विटी, ये देखो, ये अपने को रिटर्न ऑन इक्विटी बताएंगे। अरे हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हैं, ये देखो रिटर्न ऑन इक्विटी पाइश, तो पाइश क्या होता है? Profit after tax minus preference dividend upon equity share holders fund. समझ में आ गया गाइस? ओके, फिर है ड्यूपॉन्ट मॉडल, इसको मैं होल्ड करूंगा, इसके लिए मैंने कुछ बनाया वो मैं आप लोगों को दूंगा। तो I hope now we are clear with this. तो सर क्या यही रिटर्न ऑन नेट वर्थ भी है? See again return on net worth में ना इंस्टीट्यूट थोड़ा सा कंट्रोवर्सी डालता है। ये नेट वर्थ में वो लोग क्या करते हैं, नेट प्रॉफिट आप वो लोग रिटर्न ऑन नेट वर्थ में दो फॉर्मूला देते हैं, एनपीएटी अपॉन, अगर एनपीएटी अपॉन लिया तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और इक्विटी शेयर का सब लेने का, और दूसरा ऑब्वियसली आप लोग के पास जो रिटर्न ऑन इक्विटी वाला है वो तो फॉर्मूला अपने पास है ही। So return on net worth में आप NPAT upon preference share capital plus equity share capital ले सकते हो। चलो भाई, फिर मेरा इन्वेस्टमेंट रिलेटेड प्रॉफिटेबिलिटी आ गया, सेल्स रिलेटेड प्रॉफिटेबिलिटी आ गया, अब owners related profitability. So owner है हमारा इक्विटी शेयर होल्डर। अब ये जो पाएश आया है, अब ये जो पाएश आया है उसको और नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने का काम है, divide by number of equity shares, तो पता चलेगा हर एक इक्विटी शेयर होल्डर को कितना रियल में प्रॉफिट मिला है। कंपनी ने कमाया एक लाख, कंपनी के पास है दस हजार शेयर्स, तो एक शेयर पे मैंने कमाया है दस रुपया। उसको बोलते हैं अर्निंग पर शेयर, उसको बोलते हैं अर्निंग पर शेयर। समझना अभी बात को। सो वन लाख कंपनी का प्रॉफिट आया, पाएश आया, अपॉन से number of equity share holders है ten thousand equity share holders, तो मेरा अर्निंग्स पर शेयर आ जाता है रुपीज टेन। इस अर्निंग पर शेयर को मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं। एक पार्ट है मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स एक पार्ट है मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स और दूसरा पार्ट है मेरा डिविडेंड पे आउट। अगर मैंने तो मैं इसको रिवर्स कर देता हूं। सो एक है मेरा डिविडेंड पे आउट और दूसरा है मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स। तो पहले मैं क्या सोच रहा हूं कि मैं देखता हूं कि एज अ कंपनी डिसीजन क्या लेना है। तो मैं सोचता हूं कि छह रुपया मैं डिविडेंड में दे देता हूं, तो इधर छह रुपया गया तो मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स कितना हो जाएगा बेटा, चार रुपया मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स हो जाएगा। तो यहां पे आ जाओ, देखो dividend per share will be total dividend paid to equity shareholders upon number of equity shares, एकदम मतलब सिंपल है। एंड डिविडेंड पे आउट कितना हो गया, डीपीएस अपॉन ईपीएस। तो यहां पे देखकर ही पता चल रहा है क्या कि 60% अपन लोग ने डिविडेंड पे आउट किया है। तो इसको अगर इन टर्म्स ऑफ फॉर्मूला मुझे बोलना है तो भी मैं फाइंड आउट कर सकता हूं एकदम लॉजिकली। मैं बोलूंगा कि 10 में से छह रुपया पे कर दिया तो 60% पे कर दिया, तो इमीडिएटली मेरा डिविडेंड पे आउट का फॉर्मूला बन गया DPS upon EPS, public DPS upon EPS. So EPS, DPS, dividend payout ratio, EPS पाइश upon number of equity shares, DPS total dividend paid to equity shareholders upon number of equity shares outstanding, and dividend payout is DPS upon earning per share. चलो अब चलते हैं profitability is related to the market. थोड़ा सा अलग है, फाइनल लेवल पे मजा आएगा ये करने में। अब सुनो, पहला है प्राइस अर्निंग रेशियो। सुनो, बहुत ही बहुत ही मेरे दिल के करीब है ये पीई रेशियो। मैं रोज ट्रैक करता हूं इसको जब मैं इक्विटी मार्केट में ट्रेडिंग करता हूं। So market price per share upon earning per share, समझना इस बात को। For every earning that the company is making, share holder जो मार्केट में शेयर्स खरीदने के लिए बैठे कितना एक्स्ट्रा पेमेंट उसको करने के लिए रेडी है ना, उसको लॉजिकली बोलते हैं पीई रेशियो। मतलब अगर पांच रुपए से मेरा से एक रुपए से मेरा ईपीएस बढ़ा, लोग बीस रुपए एक्स्ट्रा देने को रेडी है मार्केट में उस शेयर खरीदने के लिए। तो अगर पांच रुपए से बढ़ेगा तो कितना देने को रेडी हो जाएंगे, five into twenty hundred rupees. तो ये hundred rupees market price per share है, फाइव वन ईपीएस है, पर जो number of times I am ready to pay is PE ratio. So earning के लिए, एक रुपए के अर्निंग के लिए कितना टाइम्स एक्स्ट्रा उसको मैं खरीदने के लिए मार्केट पे खरीदने के लिए रेडी हूं, is called as logically PE ratio. इसी से एक डिराइव फॉर्मूला भी बनता है एमपीएस का, and that is MPS is equal to PE ratio into EPS, PE ratio into EPS. समझे? सो ये हो गया मेरा ये हो गया मेरा एक formula. So P ratio is equal to MPS upon EPS. Got it everybody? अरे बोलो रे, यस, डन। फिर होता है डिविडेंड एंड अर्निंग यील्ड। कोई भी चीज देखो, एक होता है डिविडेंड पे आउट रेशियो, तो क्या था डीपीएस अपॉन ईपीएस। यील्ड बढ़ा है ना, तो कोई भी चीज मार्केट प्राइस से कनेक्ट हो जाती है ना, तो उसको बोलते हैं यील्ड। तो यहाँ पे जब ईपीएस और डीपीएस मार्केट प्राइस से कनेक्ट हो जाएगा तो वो बन जाता है dividend yield earning yield. So ये देखो, dividend price per share upon market price per share, earning per share upon market price per share. Yield word आ गया ना, तो मार्केट प्राइस से कनेक्टेड। तो मार्केट प्राइस के सामने कितना डिविडेंड दिया, डिविडेंड यील्ड। मार्केट प्राइस के सामने कितना ईपीएस आया, अर्निंग्स यील्ड। समझे? फिर बाद में आता है शेयर वैल्यू और book value per share. So this is again कि भाई मेरा एवरेज शेयर प्राइस या क्लोजिंग शेयर प्राइस कितना है upon the net worth divide by number of equity share. देखो मैं बोला ना नेटवर्थ, कभी-कभी ये लोग इक्विटी शेयर लेते हैं, कभी-कभी equity share plus preference share लेते हैं। अपने को कुछ कुछ जगह पे नोट लिखना ही पड़ेगा एग्जामिनर को बताने के लिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट के ही दो क्वेश्चन है, दोनों में आंसर्स में वो लोग ने अलग-अलग लिया हुआ है, मैं आपको बता दूँगा ऐसी दो जगह। तो इसके लिए सिक्योर रहने के लिए we will have to write a note and come. So closing share price upon net worth से आपको एक पता चल जाएगा कि भाई कितना आपका एवरेज प्राइस पर शेयर चल रहा है, not that important. And then Q ratio, Q है ये रेशियो जेम्स टॉबिन ने बनाया है, जो बताता है कि भाई आपका मार्केट वैल्यू कितना है कंपनी का, जिसको अपन मार्केट कैपिटलाइजेशन भी बोलते हैं, अपॉन एसेट्स रिप्लेसमेंट कॉस्ट। मतलब कि अगर मेरे एसेट्स खराब हो गए और वो एसेट्स को रिप्लेस करना पड़ा तो क्या मेरे पास उतना मार्केट वैल्यू है क्या, क्या उतना पैसा है क्या? So market value of equity and liabilities upon estimated replacement cost of asset. In case assets खराब हो गए तो मेरे पास उतना मार्केट वैल्यू है कि नहीं, अगर है then my Q ratio will be positive, and जितना अच्छा, जितना हायर क्यू रेशियो उतना बेटर। एंड इसी के साथ मेरे सारे फॉर्मूलाज हो गए, बट मैंने आपको एक प्रॉमिस किया था कि ये सारे फॉर्मूलाज को मैं वापस से एक बार क्विकली लिखा के रिवाइज करवाऊँगा। एंड अब आप लोग भी बुक, नोटबुक और पेन ले लो, साथ में मेरे करते जाओ। एक सर ड्यूपॉन्ट रेशियो बच गया है, उसको मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। वो एक कॉन्सेप्ट है जो ड्यूपॉन्ट कॉर्पोरेशन है, नाइनटीन ट्वेंटीज में ड्यूपॉन्ट कॉर्पोरेशन ने ये एक कॉन्सेप्ट निकाला था, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने बोला भाई देखो रिटर्न ऑन इक्विटी क्या होता है, तो हमने बोला रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब पाएश upon equity share holders funds. So उसको उन्होंने स्प्लिट किया, उन्होंने बोला कि return on equity net profit upon share holders equity होता है। हमने बोला हाँ। तो ये देखो अभी अगर मैं, मैं इसको कट करता हूं ना, मैं इसको कट करता हूं ना तो बचेगा net profit upon share holders equity, but इसको उन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। उन्होंने बोला कि from now on return on equity will be profitability into assets turnover into equity multiplier. Profitability कैसे पता चलता है कि भाई सेल्स के सामने कितना नेट प्रॉफिट आया, जितना आए उतना बेटर।
एसेट्स टर्नओवर से क्या पता चलता है? एसेट्स के सामने कितना सेल्स किया, जितना हायर उतना बेटर। तो पहले एसेट्स से मैं ज्यादा सेल्स करूंगा, सेल्स से मैं ज्यादा नेट प्रॉफिट करूंगा, overall it is good only. And share holders equity से मैं कितना एसेट खरीद रहा हूं। तो देखो ध्यान से अभी समझना लॉजिक को। शेयर होल्डर्स इक्विटी पहले मैं लेकर आऊंगा और उससे एसेट खरीदूंगा, वो जो एसेट खरीदा है उससे मार्केट में सेल्स करूंगा, सेल्स करने के बाद मैं नेट प्रॉफिट कमाऊंगा, और अगर मेरा नेट प्रॉफिट अच्छा हो गया then in that case business उसी के लिए तो कर रहे हैं public, connect that to return on equity. समझे तुम लोग? तो अगर कभी तुम्हारे को ड्यूपॉन्ट बनाना हो तो तुम लोग क्या बोलोगे, मैं पहले शेयर होल्डर्स इक्विटी लेकर आऊंगा, उससे मैं इक्विटी से मैं क्या करूंगा, करेक्ट, मेरे को मशीन खरीदनी पड़ेगी तो मैं एसेट्स खरीदूंगा, ये जो एसेट्स खरीदा है इससे मैं बहुत सारा सेल्स करूंगा, तो ये मेरा नेक्स्ट कनेक्ट हो गया। ये सब सेल्स मैं क्यों कर रहा हूं, प्रॉफिट कमाने के लिए, मेरा प्रॉफिटेबिलिटी एस्पेक्ट भी आ गया। बस इसको बोलते हैं ड्यूपॉन्ट रेशियो। तो ये ड्यूपॉन्ट एक्चुअली होता क्या है, ये ड्यूपॉन्ट होता क्या है, net profit for equity share holders, या जिसको अपन लोग रिटर्न ऑन इक्विटी भी बोलते हैं। समझ में आ गई बातें? चलो अब करते हैं एक क्विक फायर रिवीजन। तो क्विक फायर रिवीजन के लिए भी मैंने यहां पे आपके लिए ये नोट्स रेडी रखा है, बट अपने को तो सब चीजें याद है, तो चलो एक एक करके फटाफट सारे फॉर्मूलाज लिख लेते हैं सो that अपना रिवीजन कंप्लीट होता है। So let's start the rapid fire of all the ratios जो अभी तक अपन लोग ने लास्ट वन एंड हाफ आवर में अप्रोक्सीमेटली पढ़े हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अपन लोग ने पढ़े थे short term liquidity ratios. So short term या जिसको अपन ने बोला लिक्विडिटी रेशियोज। पहला था मेरा करंट रेशियो। करंट रेशियो क्या होगा मेरा? Current, current assets upon current liabilities. Current assets में आता है stock, debtors, prepaid expenses, cash and bank. Current liabilities में बराबर ना, अभी तो ऐसे शॉर्टकट में ही लिखना है अपने को यार, मेन मेन हेडिंग लिखना है, फिर भी लिखवा रहा हूं आपको। करंट लायबिलिटीज में क्या क्या आएगा? करेक्ट, क्रेडिटर्स आ जाएगा, आउटस्टैंडिंग वेजेस आ जाएगा, ऑल ऑफ दैट। फिर बाद में आ जाता है अपना क्विक रेशियो, जिसको एसिड टेस्ट रेशियो भी बोलते हैं। So what will be quick ratio? It will be quick asset upon current liabilities. बेटा क्विक एसेट में क्या क्या आ जाएगा? करंट एसेट माइनस स्टॉक, क्योंकि अपन लोग उसको फटाफट बेच नहीं पाएंगे, प्रीपेड एक्सपेंसेस माइनस हो जाएगा। फिर बाद में थर्ड मेरा आ जाता है कैश रेशियो। कैश रेशियो का मतलब क्या होता है कि भाई कैश एंड मार्केटेबल जो सिक्योरिटीज है उसको मेरे, वो मेरे पास कितना है करंट लायबिलिटीज को पे ऑफ करने के लिए। फिर बाद में फोर्थ आ जाता है बेसिक डिफेंस interval ratio, ratio, so basic defence interval ratio. So basic defence मतलब कि मेरा ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो डेली हो रहे हैं, क्या वो पे ऑफ करने के लिए मेरे पास पैसा है क्या? सो, यहाँ पे मैं नेक्स्ट पेज पे लिखता हूँ basic defence ratio. So it is कि मेरे पास ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पर डे करने के लिए कितना पैसा है, सो वो मेरे को देखना पड़ेगा। मेरे पास कितना कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है, मेरे पास कितना मार्केटेबल सिक्योरिटीज है। All of that will become my basic defence interval ratio. And last है मेरा net working capital, current asset minus current liabilities, current asset minus current liabilities. ये हो गए मेरे क्विक सॉल्वेंसी रेशियोज। फटाफट फिर बाद में आ जाता हूं कहना से मैं लॉन्ग टर्म रेशियोज के ऊपर। इसमें मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया बेटा, एक मैंने बोला कैपिटल स्ट्रक्चर के बेसिस पे, हेलो, एक मैंने बोला कैपिटल स्ट्रक्चर के बेसिस पे, और फिर बाद में दूसरा मैंने बोला था कवरेज रेशियो के बेसिस पे, राइट। तो चलो आओ सबसे पहले अपन लोग कैपिटल स्ट्रक्चर के बेसिस पे देखते हैं। तो कैपिटल स्ट्रक्चर में क्या क्या आता है, पहले आता है इक्विटी, तो इक्विटी को ले लेंगे अपन, फिर आता है डेट, फिर डेट को ले लेंगे अपन लोग, फिर बाद में आता है डेट और इक्विटी, तो अपन लोग ले लेंगे डेट बाय इक्विटी। ऐसे करके अपने को याद करना है बेटा। ये अभी मैं जो आप लोग को तरीका बताते जा रहा हूं उससे ही आपको फॉर्मूलाज याद भी करते जाना, that will be better, right. Okay, अब इक्विटी, सो कितना मेरा शेयर होल्डर्स इक्विटी है और सामने टोटल एसेट्स कितना है, कितना मेरे पास डेट है और सामने मेरे पास टोटल एसेट्स कितना है। बट यहाँ पे ये जो टोटल एसेट्स है, this is basically net assets. ध्यान रखना, नेट एसेट का मतलब क्या होता है? नेट एसेट का मतलब होता है current asset, fixed asset plus working capital, मतलब fixed asset plus working capital. Debt में यहाँ पे उन्होंने outside liabilities but plus short term loans को भी लिया है। फिर आ जाते हैं debt equity, debt upon equity, कि भाई इक्विटी कितना है और सामने मैंने डेट कितना लिया है, मतलब आउटसाइडर्स फंड्स कितना है as compare to insiders fund. Are we clear everybody? So ये होता है equity ratio, share holders equity upon net assets, debt ratio, debt तो जो नाम है वो ऑब्वियसली फोकस पे रहेगा, तो इक्विटी रेशियो में इक्विटी के ऊपर फोकस है, शेयर होल्डर्स इक्विटी ऊपर। डेट में डेट के ऊपर फोकस है, debt upon net assets. Debt equity ratio as the name suggest, debt upon equity आ जाएगा। फिर बाद में आता है कैपिटल गियरिंग रेशियो, ये मेरा फेवरेट है, बता रहा हूं मैं आपको, ये मेरा फेवरेट है। क्यों ये मेरा फेवरेट है? क्योंकि इससे पता चलता है कि भाई मेरा फिक्स्ड, फिक्स्ड, uh, बोलते हैं ना आउटफ्लो वाला कितना है और नॉन फिक्स्ड इनकम बेयरिंग वाला कितना है। सो इसका मतलब preference share capital plus debenture uh, कितना है प्लस अदर बोरोड फंड जैसे कि बैंक लोन और वो कितना है मेरा, and as compare to that equity share capital plus reserves and surplus minus fictitious losses, ये मेरा कितना आएगा। एंड लास्ट में आता है मेरा proprietary ratio which is proprietors funds upon total assets. Proprietors funds upon total assets. Proprietors funds में equity share hold, equity capital, preference share capital, reserve surplus सबका सब आ जाएगा। फिर बाद में आ जाते हैं अपन लोग नेक्स्ट के ऊपर which was my coverage ratios. Coverage में सबसे इंपॉर्टेंट है DSCR, debt service coverage ratio. बेटा याद आया? हाँ, तो मेरे पास कितना पैसा है किसको रिटर्न करने के लिए कि मैं प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट रीपे कर पाऊं। मैं प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट के जो मेरे प्रिंसिपल के जो इंस्टॉलमेंट्स है प्लस, अ, इंटरेस्ट है उसको मैं रीपे कर पाऊंगा कि नहीं, किससे? Earning before interest and tax से। फिर बाद में आता है मेरा इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, तो क्या मेरे पास उतना एबिट है कि मैं इंटरेस्ट को पे कर पाऊंगा। फिर बाद में आ जाता है मेरा प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशियो और फिर इक्विटी डिविडेंड कवरेज रेशियो। तो प्रेफरेंस डिविडेंड कवरेज रेशियो क्या होता है? करेक्ट, कि भाई मेरे पास प्रेफरेंस डिविडेंड कर, कवर करने के लिए उतना पैसा है क्या? प्रेफरेंस डिविडेंड करने के लिए नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चाहिए। इक्विटी डिविडेंड रिकवर करने के लिए क्या चाहिए? Net profit after tax minus preference dividend which is also called as पाएश, बराबर के नहीं? यस सर। चलो फिर बाद में, फिर बाद में next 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 fix charges coverage ratio होता है, but fix charges coverage ratio तो ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें आ जाता है एबिट अपॉन वही जो अपन लोग ने किया था, interest plus loan to be repaid, but खाली यहाँ पे अपने को लेना होता है कैश वाला, so we will add back depreciation. फिर बाद में आ जाता है अपना टर्नओवर रेशियोज। मेरे को बताओ टर्नओवर रेशियोज में फोकस किसके ऊपर रहेगा? सर सेल्स के ऊपर रहेगा। सो, अगर मेरे को कोई बोले एसेट टर्नओवर रेशियो दिया हुआ है तो आप क्या बोलोगे? करेक्ट, आप बोलोगे कि सर सेल्स टर्नओवर मतलब फोकस सेल्स के ऊपर, तो फोकस सेल्स के ऊपर अपॉन एसेट्स। अब ये इसमें जो भी आ सकता है, फिक्स्ड एसेट भी आएगा तो फिक्स्ड एसेट टर्नओवर रेशियो हो जाएगा मेरा सेल्स अपॉन फिक्स्ड एसेट। से वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो आया तो correct sales upon working capital. But बाबूजी इसमें मेन क्या है? मेन, मेन सर इसमें होता है inventory turnover ratio sir, stock turnover ratio, कि भाई मेरा कितना स्टॉक सेल्स में कन्वर्ट हो गया है। So average stock opening plus closing divide by कितना सेल्स में कन्वर्ट हो गया है, बट यहाँ पे सेल्स के जगह अपन लोग लिख लेंगे COGS will be the better thing. अगर कॉग्स नहीं है तो आप सेल्स यूज कर सकते हो। फिर बाद में सर डेटर्स नहीं, average receivables turnover ratio sir, तो भाई मेरे पास अभी कितना एवरेज रिसीवेबल्स है और क्या रेट पे वो मेरा नेट क्रेडिट सेल्स में कन्वर्ट हो रहा है। और इससे ही सपोज फॉर एग्जांपल मेरे को कैलकुलेट करना है कलेक्शन पीरियड, मेरे को फाइंड आउट करना है मेरा कलेक्शन पीरियड कितना है या मेरा डेटर्स वेलोसिटी कितना है, तो वो भी मैं फाइंड आउट कर सकता हूं। कैसे? तो 360 डेज या 12 months upon receivables turnover ratio जो अपन लोग ने यहाँ पे निकाला। समझ रहे हो? फॉर्मूलाज डिराइव। अभी मैं बोल रहा हूँ ये एक्चुअली ये लेक्चर को 3 बार सुन लेना, एक एक चीज दिमाग में ऐसी सेट हो जाएगी ना, एग्जाम में टेंशन ही नहीं आएगा। जैसे डेटर्स टर्नओवर रेशियो था वैसे ही उसका ऑपोजिट भी तो होगा ही होगा, correct, and that will be called as payables turnover ratio. So payables turnover ratio में जैसे अपन लोग यहाँ पे नेट क्रेडिट सेल्स था, net credit purchase upon average receivables की जगह पे average payables, so net, uh, net हाँ परचेजेस अपॉन मेरे पास आ जाएगा एवरेज पेबल्स, और इसका वेलोसिटी भी मैं फाइंड आउट कर सकता हूं, बस वही लॉजिक को यूज करके पेमेंट पीरियड आ जाएगा कलेक्शन पीरियड के जगह पे वर्ड। फिर बाद में मैं और आगे बढ़ा और मैंने देखा कि मेरे पास प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज है, जिसमें है पहले वाला रिलेटेड टू सेल्स। अब जो सेल्स में फोकस देना था वो टर्नओवर में दे दिया, तो अब यहाँ पे ये जो भी रेशियोज आएंगे उसमें मैं देखूंगा सेल्स से मुझे कितना जीपी आ रहा है, सेल्स से मुझे कितना एनपी आ रहा है, बराबर के नहीं। सो ये फिर बाद में सेल्स से मैं कितना ऑपरेटिंग प्रॉफिट फाइंड आउट कर रहा हूं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब COGS minus operating expenses, day to day business के जो एक्सपेंसेस होते हैं वो, सो that is there. फिर बाद में मेरा आता है सीओजीएस टर्नओवर रेशियो, तो सेल्स से के सामने मेरा सीओजीएस कितना खर्चा हो रहा है। फिर आता है मेरा फेवरेट ऑपरेटिंग रेशियो। ध्यान रखना ये ऑपरेटिंग रेशियो एक्सपेंस के बारे में बोलता है। कौन सा expense? COGS plus operating expense upon sales into 100। And I think ये वाले मेरे पूरे प्रॉफिटेबिलिटी जैसे सेल्स से कनेक्टेड रेशियोज हो गए। फिर बाद में आ जाता है मेरा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वाले रेशियोज, इसमें आता है रोआ। तो रोआ को अगर मैं देखूं तो net profit after tax upon average net assets करके मैं कर सकता हूं, बट इसको मैं फर्दर सब डिवाइड कर देता हूं रोता और रोना में। अ, रोता और रोना में याद रखना, जब रोता और रोना में करूंगा तो मैं को करना है एबिट वन माइनस टैक्स, दोनों में कॉमन है, एक जगह पे आएगा एवरेज टोटल एसेट्स, एक जगह पे आएगा नेट एसेट। नेट एसेट का मतलब होता है fixed asset plus net working capital. समझ में आ गया? Yes sir. फिर बाद में इसी में आ गया था मेरा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, तो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड क्या आ जाएगा? EBIT upon capital employed. Capital employed में आ जाएगा डिबेंचर, प्रेफरेंस शेयर होल्डर और इक्विटी शेयर होल्डर। ये हो गया मेरा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। फिर बाद में आ जाता है मेरा रिटर्न ऑन प्रोप्राइटर्स fund. So ये मेरा आ जाता है net profit after tax upon, इसमें खाली preference share capital and equity share capital आएगा। एंड then फिर रिटर्न ऑन इक्विटी, तो रिटर्न ऑन इक्विटी के लिए आ जाएगा पाएश और equity share capital. Are we clear everybody? So ये मेरे सारे रिटर्न वाले जो मेजर फॉर्मूलाज थे वो हो गए। फिर मैंने आपको बताया ईपीएस कैलकुलेट करना, which is net profit after tax minus preference dividend, जिसको अपन लोग कहते हैं पाएश upon number of equity shares. कहना इसे ये मेरा ईपीएस हो गया बेटा। बोलो, इस ईपीएस को मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, एक बोलता हूं डीपीएस और एक होता है रिटेन्ड अर्निंग। तो डीपीएस अपॉन ईपीएस जो होता है ये होता है मेरा डिविडेंड पे आउट रेशियो। फिर बाद में अगर यील्ड फाइंड आउट करना है, किसी भी चीज का यील्ड फाइंड करना है तो उसको एमपीएस से कनेक्ट कर देने का। तो अगर मेरे को अर्निंग यील्ड फाइंड करना है तो ईपीएस अपॉन एमपीएस, अगर डिविडेंड यील्ड फाइंड करना है तो डीपीएस अपॉन एमपीएस। समझ में आया public everybody? Yes sir, okay. फिर बाद में और क्या आएगा मेरा related to the market, related to the market. So related to the market में क्या आ जाएगा? पीई रेशियो, कितना टाइम्स मैं एक्स्ट्रा देने को रेडी हूं for every earning per share, right. और फिर बाद में मार्केट वैल्यू, तो market value per share upon book value per share भी आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। अपन बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है, चलो बता देता हूं आप लोगों को। बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है, it is equity share capital plus reserves and surplus upon number of equity shares. तो बुक वैल्यू पर शेयर इससे आपको मिल जाएगा कि एक शेयर का बुक वैल्यू कितना है, बुक्स में इक्विटी शेयर कैपिटल कितने का है, रिजर्व्स एंड सरप्लस कितने का है। ये रिजर्व्स एंड सरप्लस ध्यान रखना, ये रिजर्व्स एंड सरप्लस है upon equity, number of equity shares. And then finally we have something called as the Q ratio. Boss मेरे को अगर मेरा कॉस्ट ऑफ एसेट्स को रिप्लेस करना है तो ये कॉस्ट ऑफ एसेट्स को रिप्लेस करने के लिए मेरे पास market value of equity and liabilities कितना है। इसी के साथ होता है मेरा ये पूरा का पूरा चैप्टर का रिवीजन कंप्लीट। आप लोगों को कुछ और एक्स्ट्रा चीजें चाहिए तो definitely let me know, I will always be happy to help you. एक दो चीजें कुछ याद रखना इसमें, जैसे जो सेल्स होता है तो जो नेट क्रेडिट सेल्स होता है उसमें रिटर्न्स माइनस हो जाएंगे, वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं, बट जस्ट दो तीन points which we should always take care of. बाकी तो जैसे जैसे सम्स करोगे उसमें कुछ कुछ पॉइंट्स आएंगे, दैट्स ओके। बट एक ओवरव्यू बेसिस पे सारे के सारे फॉर्मूला दिमाग में सेट है। ड्यूपॉन्ट फॉर्मूला आप लोगों को करवा दिया, all of this done and dusted. So कैसा लगा आपको, आपको कमेंट करके बताना है how was the whole session, how much did you enjoy and next chapter कौन सा चाहिए, ये आप मुझे कमेंट्स में करके बताओगे एंड लिख के बताओगे यस सर सारा फॉर्मूलाज डन। मैं बहुत खुश होऊंगा अगर आप लोग मुझे ये सब चीजें मेरे को ये नंबर पे व्हाट्सएप करो ना, तो I will be the happiest person. Please मेरे को व्हाट्सएप कर देना।
इस नंबर के ऊपर कि सर ये देखो, ये हमारे नोट्स है जो हमने मेहनत करके बनाए हैं। Alright, stay connected. Let me know in the comments what else from do you want from my end in terms of costing, in terms of FM, and your wish will be my command. Hasta la vista, keep smiling. Thank you so much, take care. Yes, और कैसा लगा सेशन इस पे बताना है आपको, तो मैं और मोटिवेट होके बनाऊंगा। हाँ, लाइक तो कर ही दिया होगा वीडियो। Bye bye.